दोस्तो आगे बढ़ने के पहले एक correction करवा देता हूँ जो typological mistake हुई value of supply में है जो rule 31a में amendment हुई थी lottery से related अब जो rate है दोनों के लिए common कर दिया उनों है यहाँ problem में एक mistake हुई है जो आप correct कर लो calculation mistake वो यह हुई है कि आपका जो value है 7,21,250 तो आपकी जो यह value आ रही है 7,81,250 पहला जो value आ रहा है इसका 14% जो है आपका amount जो होगा यहाँ correction कर लेना just a minute यहाँ पे जो यह amount आएगा यह amount यहाँ गलती से वो 46 हा है वो 1,09,375 आना चाहिए और यहाँ पे भी 1,09,375 आना चाहिए मैंने उसको और divided by 2 कर दिया by mistake इस तरह से होगा value it आपका जो amount है 1,09,375 वहाँ पे cover होना चाहिए ठीक है अगर आप 14% 14% के साब से नेकाल होगा है और second case में into second case में तो बराबर है second case में बराबर है first case में उतना आपने correction कर लेना है चलो अब हम देखते हैं आगे की amendments यहाँ पे जो तो बच्चे वे topics के amendments हैं तो दोस्तो चलो आज चालो करते हैं हमारा next lecture of amendment तो दो composition लई भी पे थे तिसरा आपने last इसमें पुरा देखा होगा और आज का fourth number का lecture इसमें discussion स्टार्ट करेंगा last lecture में हमने rule 43 का detailed analysis देखा था जिसमें क्या changes हुए है और यहाँ पे हमने यह भी देखा था कि statutory updates में यहाँ remaining हर capital goods का remaining period of life कैसे निकाला जाएगा उसके बारे में बात नहीं की है तो कल के discussion में मैंने यह भी कहा था कि इस पे period calculate करने के लिए clear clarity नहीं है government की कि कब से period calculate करें उसके बाद expected था कि ICAI कुछ base लेकर वो period की clarity दे लेकिन दोस्तों उसमें भी ICAI ने कोई भी clarity नहीं दिये बहुत ही simple example जो मैं यहाँ लिया है यह simple example यहाँ government ने sorry हमारे ICAI ने statutory updates में दिया हुआ है जहां तक CMA और CS इनकी statutory updates आने की है पता नहीं आप उसमें क्या view लिया जाता है तो मुझे ऐसा लगता है कि जो remaining period पे deferred किया जाएगा हर capital goods का कैसे निकाला जाएगा उसके पर फिलाल तो आपको कोई questions नहीं पुछे जाएगे आपको simply जो month में switching हुआ है उस month में ही आपको calculate करके बताना है तो चलो दोस्तों यह तो अच्छी बात रहेगी तो इसमें तो आपको कोई दिक्कत नहीं जाएगी तो एक छोटा सा यहाँ पर introduction में कर देता हूँ और फिर आगे ही discussion बढ़ाओगा एक video जो यहाँ पर यहाँ CA दर्शन चंडालिया सरका है जो costing बढ़ाते है CA final level पर उनका एक revision batch चालू हो रहा है तो उनका जो revision batch चालू हो रहा है एक September से वो जरूर आप कीजिएगा बहुत ही आपको helpful होगा और one of the imminent faculty of Vsmart जो definitely उनके lectures आपने करने के बाद आपको help होगी ही होगी तो एक छोटा सा commercial break ले लेते है मैं उनका details schedule आपके साथ share कर देता हूँ रहे है भी बाता है 15 वेल से से दोटार में परक में आपके सा कीजिएगा अलै भी आपके लेँड़ी जब सावचछव उनका ररोत्या है अलै रहे हम साने कोईव這個是 10.1 चाल भी है प案li Soul तो दोस्तों यहां मैं आपको यह जरूर कोगा कि यह रिविजन बैच आप जरूर देखिएगा यूट्यूब पे आएगी और डेफिनेटली इसको आपको हेल्प होगा ही सब डेटेल्स जानकर ही यहां आपको दर्शन सर जरूर देगे नेक्स्ट मैं आपको यह कहो बेटा कि आईसी याए ने चलो हमारे अमेंडमेंट्स पे आते हैं आईसी याए ने स्टेटिटरी अपडेट्स में जो एक्जामपल दिया है वो तो बहुत ही सिंपल एक्जामपल देके उन्होंने समझाया है तो यह स्टेटिटरी अपडेट्स में दियेगे एक्जामपल को हम देखेंगे फिर मैंने दो एक्जामपल यहां कंसिडर किये हैं इलस्टरिशन वन और टू वन हम यहां सॉल करेंगे टू जो है मैं आपको बताऊगा कैसे सॉल करना है लेकिन टू आपके लिए होमवक रहेगा जो आपको सॉल करना है पर no doubt जो कॉशनेर का जो आपको अपडेट आएगा उसमें वो आपको सॉल करके दे दिया जाएगा पहले आप ट्राइ कीजिएगा इतना सारा हमने डिस्कुशन किया तो आप ट्राइ कीजिएगा और अगर आप सॉल नहीं कर पाए तो कॉशनेर में कॉशनेर की अपडेशन की जो पीडियाफ आएगी उसके अंदर उसका एंसर आपको मिल जाएगा दोस्तों तो चलियां यहां देखते हैं यहां की हमारी IC AI की Statutory Updates में क्या कहा गया है तो दोस्तों यहां अगर आप आते हों तो I think page नमबर 10 क्या असपास होगा आपके amendments में देख लेना ओके implication of our amendments can be understood as under ठीक है तो यह implication page नमबर पर जादा धान मत देना यह paragraph देख रहा है क्या तो यह IC AI के Statutory Updates में दिया गया है Statutory Updates में दिया गया है Updates में तो यह क्या दिया गया है उन्होंने कैसे समझाया Rule 43 को यह देखिए है The input tax on capital goods used or intended to be used commonly for making taxable commonly for making taxable and or zero rated supply as well as exempt supply or non-business purpose shall be denoted as A हमने यह देखा था clause C के तहत Such amount as reflected in invoice मैंने आपको कहा था कि यह नया word आया है As reflected in invoice Will be credited to electronic credit ledger The useful life of such capital goods shall be assumed to be 5 years तो इसमें तो कोई problem ही नहीं था हमारा main जो problem था और switching जब होता है तो remaining useful life कितना होगा हाँ लेकिन उन्हेने reflected in the invoice यहने invoice basis पे emphasize किया गया इसके अपर अच्छा का सा discussion हमारा already हो चुका है Example उनने यह दिया Azure Private Limited और रजिस्टर्सप्लियर Manufactures, Paints and Other Chemicals While Paints are taxable, Other Chemicals exempt from GST It has purchased a machinery in October 1, 2020 From making both paints and other chemicals The invoice for the machinery shows the value of machinery रुपीज 1 करो and GST payable there on 12 lakhs ठीक है, Input tax rupees 12 lakhs will be denoted as A यह clause के आप से and transfer to electronic credit leisure as an useful life to be assumed as 5 years तो यहाँ पे useful life जो है 30 September से plus 5 years उसकी मानी जाएगी ठीक है, तो इसमें तो कोई हमें दिक्कत ही नहीं थी कि उसकी useful life 5 साल commonly use हो रहा है तो उसका credit आप ले सकते हो और electronic credit leisure में आप transfer कर सकते हो उसके बाद में यहाँ पे second देखो When capital goods which are initially used only for non-business और exempt supply and subsequently used for commonly for exempt and non-business purposes as well as taxable or zero rate supplies Input taxed in respect of should be denoted as A and credited to electronic credit leisure हाँ, तो यह बात है यहाँ यह important change हुआ है ध्यान से सुनिएगा यहाँ यह important change हुआ है पहले old provision में क्या था ध्यान से सुनो पहले old provision में क्या था तो old provision में यहाँ पे 5% reduce करके बाकी का amount I repeat 5% reduce करके बाकी का amount credit होता था अब ऐसा नहीं है अब यहाँ पे जो है total amount जो है credit करना पड़ेगा जो invoice में दिखाया गया मतलब फिर से एक बार कह देता हो कि पहले आप यह exempt या non business के लिए use कर रहे थे अब वो common में आ गया तो जो भी invoice में उसका ITC है वो ITC आपको पूरा credit मिल जाएगा और आपके TC के calculation के लिए भी लेना पड़ेगा आगे उनने यही का है the eligible credit attributable to a period during which such capital goods were used for non business purpose or making shall be computed 5% per quarter or part thereof and denoted by TIE इसके बारे में भी हमारी बात हुई and such TIE shall be added to output tax liability of a tax period in which credit of such capital goods is claimed यहने पहले क्या था आप 5% कम करके ही ले लो अब जो वो क्या कह रहे है अब वो कह रहे है कि 5% कम करके नहीं अब तुम जब भी वो common में आएगा तो पूरा लो और जितना आपने exam period के लिए यह यूज किया वो पिरेड का आपको TIE निकानना पडेगा और वो TIE गवर्मेंट को पे करना पडेगा आपको TIE एक करोड की मशिन थी और बारा लाग उसको पर GST था उसको ही करते है अब 1st October 2020, Azure Private Limited starting using one of its old machine which was being used for manufacture of other chemicals for manufacture of paint as well So, shade machines are purchased on October 1, 2020 for Rs 60,00,00,00 exclusive of GST 12 percent, input tax 7.2,00,00,00,00 will be denoted A and credited in electronic credit ledger in the month of October, out of 7.2,00,00,00 ITC 288,000 will be in legible credit that is TIE and it will be added to output tax liability of Azure Private Limited. for the month of October मतलब कुछ ने बहुत ही simple example से उन्हें समझा है हमने तो बहुत detail में discussion किया लेकिन अगर आप example देऊगे तो यह तो बहुत ही लल्लू example है यहाँ पे तो जहां तक देखा जाए तो वो क्या कह रहे है कि बहुत ही old machine थी 1st October को उसको common pool में डाला और वो common pool में यूज होने लगा जिसकी original invoice price 60 lakhs थी और उसका GST 7.2 था तो no doubt यह 7.2 का तो आपको credit मिल जाएगा लेकिन आपको TIE निकालना पड़ेगा और TIE 2,888,000 निकालके यह अब आपको pay करना पड़ेगा फिर से एक बार समझे लो पुरानी provision और नई पुरानी provision में क्या difference आया तो पुरानी provision में है दोस्तो यहाँ पे यह था एक बार फिर से पुरानी provision में यह था कि आपको 5% reduce करके बाकी का credit मिलता था और वो ही TC में consider हो था लेकिन अब क्या हुआ अब reduce नहीं करोगे पूरा जो credit है वो पुरा TC में भी consider करोगे और पुरा credit भी लोगे और second आप TIE अलग से pay करोगे यह convenience हुई इसके बारे में अच्छा कासा हमारा discussion हुआ है the amount of A credited to electronic credit leisure in respect of capital goods whose useful life remains during the tax bet shall be added together यहने TC अब TC दो machine पे निकाला जाएगा एक जो example वन में जिसका 12,00,00 रुपय आपका यह था क्या ITC था और दूसरा machine जिसका 7.2 पूरा का पूरा एड किया जाता है पहले क्या होता था पहले इसमें 7.2 एड नहीं होता था पहले 5% reduce करके बाकी जो बचा वो एड होता था और वो आगे 60 months तक deferred किया जाता था पर अब ऐसा नहीं है अब 7.2 पूरा एड होगा TC में भी और credit भी पूरा मिलेगा और TIE आपको अलग से pay करना पड़ेगा लेकिन यह दूसरे machine का जो 7.2 एड करोगे आप तो यह 7.2 आपकी जितनी remaining useful life बची है एक दूसरा difference बता देता हो दूसरा difference यह था कि पहले ऐसा था कि आपका जो यह एड हुआ है switching में वो पूरा 60 months deferred होता था लेकिन अब इस capital goods का पूरा 60 months deferred नहीं होगा इस capital goods का जो है बेटा यहाँ पर जो बचेवे मन्त है और वो बचेवे मन्त के base पर ही deferred किया जाएगा अब सबसे बड़ा problem यह था कि वो बचेवे मन्त कैसे निकालना अभी तक उसके पर clarity नहीं है और अभी भी statutory updates में कहां दिये कुछ भी example में उन्हें ने clarity नहीं दिया है तो exam में मेरे इसाफ से नहीं पूछा जाएगा point number 4 where capital goods which were initially for taxable supply अब मुझे बता पहले taxable supply की लिए था फिर वो common में आया तो उसका credit ले चुके थे हम इसलिए फिर से electronic credit legend में credit नहीं आएगा लेकिन TC calculate होगा I repeat TC calculate होगा और TC में वो consider किया जाएगा ठीक है तो यहाँ पर हाँ subsequently used for taxable as well as exam supplies and non-business purposes input tax claim inspect of SIM shall be added to the TC TC के लिए वो add कर दिया जाएगा और accordingly उन्होंने example दिया कि पहली machine वो जो example 1 में दूसरी machine वो example 2 में और तिसरी machine यह जो अभी यहाँ पे पहले exclusively taxable कि लिए थी अब common में आगी वो machine भी consider कर ली जाएगी और TC में पूरा का पूरा add करना पड़ेगा पुरानी provision में क्या था वेटा पुरानी provision में यह था कि इसमें भी 5% reduce करके बाकी का add होता था और बाकी का आगे 60 months तक deferred किया जाता था लेकिन यहाँ पे deferred मतलब apportion किया जाता था और उसके payment होते थे अब यहाँ पे ऐसा नहीं है यहाँ पे जो है पूरा का पूरा add हो जाएगा और हाँ पूरा पूरा का पूरा जो GST उसके उपर है invoice में जो बताया गया वो पूरा add किया जाएगा और आपको 5% के calculation करने की जरूरत नहीं है आई repeat 5% के calculation करने की कोई जरूरत नहीं है यहाँ पे जब वो taxable से common में आता है तो और अब आपको 60 मंत नहीं जो उसके remaining useful life है उतने ही period तक आपको allocate करना है in the ratio of E by F तो E by F के ratio में आपको allocate करना है बेटा TM जो calculate होगा TM calculate करने के लिए किसी गाभी TM calculate करने के लिए 60 से ही divide करना पड़ेगा इस पे हमारी बहुत clear बात हो गई थी तो divided by 60 होगा TR का concept उन्होंने निकाल दिया है तो मैंने आपको पहले भी कहा और अभी भी कह रहा हूँ the term TR which is used in said formula defined omission of clause of has been thus render formula given G तो इन्होंने भी कहा है कि TR जो है TR word नहीं होना चीए था वहाँ पे वहाँ पे TM word होना चीए था और वो TM word जो है और कहीं पे भी TR word defined नहीं है वो mistake हुई है government से government ने वहाँ पे TM के जगा गलते से TR लिखा हुआ है वो हमारे institute ने भी कहा है बस इस से जादा कोई जादा clarification ने नहीं दिया है in simple word बेटा मुझे लगता है अगर इस बार इस पे question आएगे तो remaining useful life का period का calculation का हमारा जो question pending है कैसे निकालना क्यूंकि जब हम 5% निकालते हैं तो quarter निकालते हैं लेकिन जब हम remaining useful life निकालते हैं तो monthly basis पे जाते हैं फिर वो partly period हुआ तो उसको कैसे consider करना इसके उपर अभी clarity आना बाकी है देखते आगे क्या होगा पर आप डरिएगा मत exam में आपको इसके उपर नहीं पुछा जाएगा I hope आपको clear समझ में आया होगा यहाँ पर यह provision ठीक है दोस्तों तो आपने यह provision समझी statutory updates में क्या दिया वो भी आपने समझा लेकिन दोस्तों इसके उपर अगर problem solve हो जाए तो आपका confidence अलग ही बढ़ जाएगा तो चलिए मैं एक problem बहुत अच्छे से solve करके दूगा जिसका वीडियो मैंने already record करके रखा हुआ है problem solving का तो अब यह वीडियो जो है हम देखेंगे जिसमें मैं आपको problem solve करना सिखा होगा एक problem मैं सिखा होगा दूसरा problem मैं आपको explain करके दूगा आपने homework करना है और उसका answer आप कहां check करोगे तो उसका answer आप check करोगे जब मैं questionnaire का update का PDF डालोगा उसमें आप definitely उसका answer check कर सकते हो तो चलिए हम देखते है इस related एक problem जिसमें आपको बहुत clear understanding आ जाएगी ठीक है दोस्तों चलो वेल सो दोस्तों जहां तक देखा जाए अभी हम last lecture में rule 43 हमने discuss किया rule 43 में चलो मैं एक 2 minute mobile silent पे कर देता हूँ तो हमें disturb नहीं होगा आप भी अपना mobile silent पे कर दो rule 43 में capital goods का allocation कैसे करना हमने यहां पे देखा rule 42 में inputs और input service का allocation कैसे करना हमने देखा अगर आपको याद होगा तो यहां पे rule 42 में I repeat rule 42 में यहां पे T1 मतलब पहले total T ले ले लेना I hope आपने पढ़ा होगा total T ले लेना फिर T1, T2, T3 निकालना now T में से अगर T1, T2, T3 आपने deduct कर दिया तो C1 मिल जाएगा इसका C1 जो आया उसका आप credit ले सकते हो आप मेरी बास समझ जाओ C1 जो आया उसका आप credit ले सकते हो electronic credit laser को transfer कर दो लेकिन backward calculation करो T4 जो exclusively taxable supply के लिए है उसको अलग कर दो वो C1 में से deduct कर दिया तो आपके सामने क्या आजाएगा आपके सामने आजाएगा बेटा T2, sorry C2 C2 को फिर E by F के ratio में D1 निकालो अगर common input और input service for business or non-business होगा तो फिर आप 5% fix निकालो that is D2 और remaining बज़ेगा C3 और D1, D2 जो है मैंने आपको कहा था कि output tax liability में add कर देना चाहिए लेकिन अभी मैं कुछ amendments पढ़ा होगा जिसमें यह होगा कि उन्होंने कहा कि output tax liability में add न करते वे आपने ITC से reverse भी कर दिया तो भी चलेगा यह तो आप monthly basis पे निकालोगे फिर आपको yearly summation of D1, D2 निकालना पड़ेगा और जो भी difference होगा वो difference आपको pay करना पड़ेगा तो यह सारी बात हैं हमारी हुई थी rule 43 capital goods का जो amendment था और मैंने यहाँ पे additional video attach किया था amendment से related थोड़ा यह समझा लो कि मैं फिर से एक बार revise कर लेता हूँ अगर कोई students ने नहीं कि यहाँ पे लिखा होगा या नहीं समझा होगा तो मैं आपको इतना कहना चाहोगा कि एक बार फिर से अच्छे समझ लो पर मैं यह expect करता हूँ कि आपने lecture होने के बाद घर पे इसको try किया है ठीक है तो घर पे आपने try किया है चलो तो अब मैं बेटा यहाँ पे case 1 लेते है case 1 हम ऐसी लेते है कि हमारा कोई पुराना capital goods जो हमने purchase किया था exempt या taxable और अभी common में आया ऐसा कुछ भी नहीं है एक simple है कि हमने इस month में कुछ capital goods खरीदे और वो capital goods common के लिए खरीए दे ठीक है तो case 1 कि मैंने cg1 purchase किया मतलब कुछ capital goods cg1 मैंने purchase किया इस month में purchase किया उसके invoice में ITC 6 लाग टोपे दिया था simple step है तो उतना 6 लाग का पुरा credit ले लो गौवर्मेंट आपको credit पहले ही दे रही है वो loan जैसा है पहले आप पुरा enjoy कर लो credit आप पहले लो और के government को उसमें कोई दिक्कत नहीं है तो government जो विटा आपको credit पहले ही दे रही है ठीक है just a minute ठीक है तो government यहाँ पे credit आपको पहले ही दे रही है उसके बाद में next यहाँ फिर आप निकालो TC जो है वो कि इस month का कितना credit आपका वो capital goods CG1 से related तो वो कितना credit यहाँ पे तो capital A और CG यहाँ पे TC में क्या फरक है capital A मतलब एक capital goods का ITC ऐसे अगर आपने इस month में 3-4 capital goods खरीदे होगे तो वो summation of A मतलब इस month के I repeat मेरा word सुनना इस month के जितने भी capital है उसका summation हो जाएगा वो हो जाएगा TC में तो इस month के जितने भी capital goods है हमने एक capital goods assume किया TC फिर उसको monthly divide करो credit तो आप ले चुके हो लेकिन government कहती है हम उसकी life 5 साल assume करेंगे और अगले 5 साल आप से कुछ ना कुछ लेते रहेगे तो अगले 5 साल आप से लेते रहेगे तो divided by 60 कर लो अब divided by 60 उने के बाद पर मन्त आजाएगा आपका 10,000 रुपए यह 10,000 रुपए पर मन्त जो है यह deferred हुआ अब यह respective month का जो भी turn all आएगा I repeat respective month का E by जो आएगा तो इससे निकलेगा T E T equals to T M into E by F government उसको update करना भूल गई है वो T M होना चाहिए क्योंकि T R concept उन्होंने remove कर दिया जो पुराने concept में था तो वो T M होना चाहिए E by F 2500 रुपए तो इस मन्त में आपको आपका ITC attributable to exam supply 2500 हुआ तो यह 2500 है आपको reverse करना है ठीक है ना उसके बाद में यह बटा reversal है कुछ payment करना है गया payment करने की कोई जरुवत नहीं है क्योंकि payment तभी आएगे जब switch होगा तो आप ना कोई switch नहीं किया तो payment कुछ नहीं करना है यह 2500 3B में से आपको reverse करना है ठीक है तो यह अभी reversal का में यूज कर रहा हूँ जब आगे GSTR 2 अगर आ जाएगा तो पेमिंट तभी बात होगी फर अभी आपको 3B में से reverse करना है चलो यह तो बात हमारी हुई हमने एक ही capital goods करीदा और उसका TM निकाला लेकिन बेटा अब case 2 लेते case 2 में क्या होगा कि यह मन्त में capital goods करीदा और कुछ switch भी हुआ switch मतलब पहले जो है मैंने CG2 जो है exclusively exam supply के लिए यूज किया था जिसका ITC 4 लाक रुपे था I repeat जिसका ITC कितना था बेटा 4 लाक रुपे और exclusively मैं exam supply के लिए यूज कर रहा हूँ मैंने ITC नहीं लिया क्यों क्योंकि exclusively exam supply के लिए था दो ए निकले दो अलग अलग ए 6 लाक और 6 लाक जो CG1 जो capital goods में अभी खरीदा और जो switch हुआ 4 लाक ऐसे 10 लाक का ITC में ले लोगा government के यह 10 लाक का पुरा ITC ले लो याने जो April में मैंने exempted goods करीदा वो exempted goods का भी ITC इस मन्त में government मुझे पुरा allow करने के लिए ready है लेकिन government यह 4 लाक का ITC तो दे रही है पर आप से दो चीजे करवाएगी आप से कुछ payment भी करवाएगी जिसे हम TIE कहेंगे क्यों क्योंकि कुछ period के लिए आपने exempted के लिए यूज किया तो आप से payment भी करवाएगी और उसके बाद में आप से reversal भी करवाएगी क्यों क्योंकि यह common capital goods अगले बचेवी useful life पे आप यूज करने वाले हो तो बचेवी useful life जितने भी होगा 56 months, 57 months जो भी हम ने नीचे calculate किया है तो बचेवी useful life पे आप common यूज करने वाले हो exempted as well as taxable के लिए तो यह जो आप common यूज करने वाले हो exempted as well as taxable के लिए तो बचा उसका reversal भी करवाएगी तो अब कैसे तो यहाँ TC दोनों के लिए अलग अलग निकालना I repeat यहाँ TC जो है दोनों के लिए अलग निकालना CG 1 और CG 2 और के दोनों के लिए आपने TC लिया 6 लाग 4 लाग जितना भी उसका credit है फिर उसको TM से डिवाइट किया 60 months से अब यहां से सुनना यहां डिवाइट तो आप 60 months से ही करोगे I repeat डिवाइट तो आप 60 months से करोगे इवन दो उसकी useful remaining life यहां पर बाकी होगी और वो यहां पर 56 months ही बाकी होगी क्योंकि April to May May from the date of invoice April to May May to June, June to July, July to August क्योंकि वो ऑगस्ट में कॉमन में है तो चार में ना हो सकता है कि जो है आपका यहां वो यूज हो गया हो चार में ना हो आपका यूज हो गया हो लेकिन बेटा Capital Goods CG1 का T जो निकला जो रिवर्सल यह August प्लस आगे के 59 मन्त मतलब ऐसे टोटल 60 मन्त में रिवर्सल जाएगा लेकिन CG2 का जो बचेवे मन्त है यहां मैंने 56 मन्त लिए बचेवे और कि उतनी पिरेड का रिवर्सल जाएगा और जो वो पहले यहने April से August तक I repeat April से August तक exclusively exam supply के लिए था इसलिए उसका payment निकला जाएगा और उसका payment 5% per quarter और यह quarter calendar quarter लिए जाएगे I repeat यह quarter जो है calendar quarter लिए जाएगे और यहां calendar quarter की साबसे आपको payment करना पड़ेगा तो payment आपको क्या करना पड़ेगा जो exclusively exam supply के लिए जितना भी period आपने यूज़ किया उसका payment आपको करना है ठीक है और यहां reversal आगे का करना है बचे भी useful life अब कोई student यह कहता है कि sir क्या हम यह payment के लिए हम ऐसा नहीं ले सकते क्या जैसे हमने पर मन कितना निकाला पर मन 666667 निकाला और वो आपके इसाफ से 4 मन्त यूज़ किया तो 6667 इंटू 4 उतना पे कर देंगे और हमने 5% पर कॉर्टर क्यों लिया नहीं बेटा अभी यहां जो formula है वो अलग-अलग है payment करने के लिए यहने पहले 4 मेने आपने जो payment करना है वो इवन्दो आपने monthly निकाला होगा पर पहले 4 मेने का 5% पर calendar quarter की साफ से ही calculate करना है और बचे भी useful life पर आपको allocate करना है between exempt and taxable supply आई बात आपको यह समझ में तो बेटा अभी तो ऐसा ही है इसमें कोई confusion आपका नहीं होना चाहिए जहां तक इसकी बात है 56 मन इसके calculation जो है यहां मैंने लिए है पर इसमें difference opinion आ सकते है इसलिए मैं ICAI की statutory updates का वेट कर रहा हूँ ICAI का statutory updates यह calculation of month क्योंकि मैंने date of invoice से लिया है और मैंने quarter wise नहीं लिया date of invoice से month नहीं लिया और मैंने August जो है August पार्ड भी हूआ होगा तो भी मैंने वो exclusive exam में लिया है अब देखते हैं कि यह 56 मन का calculation जो मेरा opinion है जो मैंने लिया है वो सही है के नहीं है यह statutory updates आने के बाद और clear होगा इसलिए मैं आपको यह suggest करूगा कि amendment आपने देख लेना जादा lectures नहीं होगे दो तीन lectures होगे थोड़ा speed में देख लेना पर देखना ही है अन्य ससरी WhatsApp पे questions पूछके या कि social media पे questions पूछके आपका भी time waste मत करना और मेरा भी time waste मत करना ठीक है तो या कि भई हमने class किया है मैं amendment देखना है क्या देखना है इवन दो मैं यह अभी fast track के classes जिन्होंने 15 जुलाई के बाद लिया है मैं update करके दे रहा हो तभी आपको एक बार just for knowledge just सभी amendments एक जगा आने के लिए और ICI की statutory updates में अगर कोई variation होगा view opinion में तो मैं वो भी cover कर लोगा ठीक है अब बेटा अगर switching आपका taxable से common में आया मतलब exclusively जो है वो पहले taxable के लिए use हो रहा था अब वो common में आ गया तो common में आ गया तो क्या होगा आपको credit तो नहीं मिलेगा क्यों credit नहीं मिलेगा क्योंकि जब आपने taxable के लिए use किया तब वो उसका credit आप ले चुके थे इसलिए यहाँ पर अगर देखा जाए तो A जो है मैं सिफ CG1 का लोगा जो खरीदा गया CG3 जो है उसका मैं credit नहीं लोगा ठीक है और उसके बाद क्या होगा उसके बाद मैं TC मैं निकालोगा क्यों क्योंकि मैं यहाँ पर credit इसने नहीं ले रहा हो क्योंकि अल्रीड ले चुका हो और मुझे अब August और August के बाद मुझे उसको deferred करना है उसके credit attribute करना है exempt or taxable के लिए तो उसके credit attribute करने के लिए मैं TC मैं consider करोगा दोनों का TM निकालोगा और बेटा यहाँ पर कि उसका जो remaining useful life होगी वो remaining useful life पे टी जो है respective turn or यहनि उस मन्द के अलग-अलग respective turn or जो होगे उसमें divide करके pay करोगा और मुझे payment कुछ करने की जरुवत नहीं है क्यों payment करने की जरुवत नहीं है क्योंकि वो जो period था यानि अगर मैं यहाँ पर diagram लूँ वो formula अगर आप देहान से देखोगे तो यह आपको आपने पूरा credit ले लिया था और कि आपने पूरा credit ले लिया था तो यह तीन मैने के credit आपके affect नहीं होगे और August और August के बाद आपके credit डिवाइड किये जाएगे और आपसे payment नहीं करवाया जाएगा क्यों payment नहीं करवाया जाएगा क्रेडिट मिलते ही है एक जम का जब switch हुआ ना तो आपसे specially payment करवाया गया वो payment इसलिए करवाया गया क्योंकि वो period के credit आपको alone नहीं होने चीए थे इसलिए आपसे payment करवाया गया आई बस समझ में तो यह था बेटा यहां पर जहां तक देखा जाए हमने यह discussion किया था एक बहुत अच्छा discussion हमने यहां पर cover किया था ठीक है अब मैं इसके आगे इसका chart cover करूगा आपको chart draw कर लेना है मैं screen पर आपको chart थोड़ा समझा देता हो आपको chart आपको draw कर लेना है और फिर next page blank page होगा अगर आपने use नहीं किया होगा अगर use कर लिया होगा तो notebook के page पे आप chart draw कर लिएगा तो अब यह chart draw करने के बाद हम इसके उपर problem solve करेंगे ठीक है चलिए देखो आपको chart कैसे draw करना है rule 43 on capital goods अब देखो input tax on capital goods का allocation कैसे करना है ठीक है पहले समझे लो फिर आपको chart draw करना है मैंने clause A छोटा A लिया आपको याद होगा छोटा A clause A clause B clause C अगर मैं आपको बताओ तो clause A clause B clause C कहां से लाया clause A अगर आपके notes में जाओगे तो clause A बेटा अगर exclusively आप जो है non-business या exam supply के लिए उसकर जाओ तो ITC नहीं मिलेगा clause B आप other than exam supply के लिए यूज कर रहे हो तो आपको ITC दे दिया जाएगा ठीक है और clause C common clause C common तो यह छोटे clause A यहां पर T1 T2 नहीं ले रहा हूँ यहां पर clause A clause B और clause C इस तरह से मैं यहां consider कर रहा हूँ is it clear तो चलिए यहां पर clause A देखो क्या कहता है okay clause A input tax on capital goods use exclusively for non-business और exam supply अगर यह non-business और exam supply के लिए है तो ITC नहीं दिया जाएगा okay not to be credited to electronic credit leisure मतलब okay no ITC available यहां पर that is no ITC available मतलब पहले देख लो फिर आपको draw करना है अगर आप capital goods I repeat अगर आप capital goods exclusively exempt और non-business के लिए है तो आपको ITC नहीं दिया जाएगा और उसके बाद में capital goods use exclusively for taxable supply यह आप ऐसा कर सकते हो other than exempted supply यह taxable supply मतलब भी other than exempted supply other than exempted supply ठीक है including zero rated supply तो आपको ITC दे दिया जाएगा और अब C C में मैंने क्या किया A और T IE ऐसे दो अलग-अलग पाट किया पहले A देख लेते हैं A क्या कहता है A कहता है if capital goods not covered by clause A and clause B that is common capital goods the input tax credit on such IT input tax on capital goods purchase during a month and input tax on capital goods earlier covered by A but subsequently covered by C okay earlier covered by A मतलब exam and subsequently covered by C note life of capital goods extended up to five years IT shall be credited to electronic credit leisure मतलब उसका जो input tax है वो उसका ITC आपको मिल जाएगा credited to electronic credit leisure मतलब ITC मिल जाएगा अगर आपको knowledge के लिए रखना है तो आप ITC मिल जाएगा और देखो याने दो credit आप ले सकते हो कौन सा इस मन्त में जो capital goods खरीदा और जो switch हुआ और switch कौन सा हुआ जो पहले exempted के लिए था और वो common में आया तो उसका credit आप ले सकते हो पर subsequently covered in clause A तो उसका ITC आपको जो है वो मिल जाएगा sorry उसका ITC आप already ले चुके थे इसलिए अभी नहीं लोगे उसका ITC आप already ले चुके थे इसलिए अभी नहीं लोगे ठीक है और TIE ये बताओ TIE कब निकालना पड़ता है payment to be added in output tax liability where capital goods are nearly covered by A but subsequently transferred to C मतलब आपकी ये situation होगी तो 5% per quarter यहने calendar quarter और part there of आपको उतना payment calculate करना पड़ेगा अब देखो ये जो credit है आप ले लोगे कौन सा इस मन्त का capital goods और exempted का जो switch हुआ taxable का switch हुआ उसका credit नहीं लोगे पर आप जो है TC निकालने के लिए come on TC निकालने के लिए आप तीनो capital goods लोगे क्योंकि TC आगे remaining useful life में attribute करना है इसलिए आप current year का capital goods भी लोगे switch वाला capital goods भी TC में लोगे और taxable का जो common में है उसका भी TC आप लोगे TC में consider करोगे TC में consider करोगे अब वो TC में consider हुआ जो submission of A फिर उसका TM निकालोगे TM divided by 60 ओके और फिर आप TE निकालोगे बिटा और TE by F और reversal आप हाँ मैं आपको यह करोगा रिवर्सल करोगे अभी तो उन्हें रिवर्सल की प्रोविजन लाई है मैं आगे explain कर दोगा रिवर्सल करोगे capital goods जो इस मंत में purchase किया तो 60 मंत में रिवर्सल होगा और जो switch हुआ ध्यान से सुनना TE निकाला जाएगा और remaining useful life पर रिवर्स किया जाएगा तो यह चार्ट ड्रॉब करो फटा फटा फट जो भी space है और no doubt यह इसके लिए ज्यादा space रखना वो जो horizontal page है उसमें आपको adjust करना और नीचे थोड़ा space रखना हूँ मुझे कुछ comments लिखवाने हैं आपसे तो नीचे थोड़ा space रखना है चलो यह चार्ट आप ड्रॉब करो rule 43 का मैं थोड़ा बढ़ा करता हूँ कि अज खश Самाश marathon भी जगए सुषराश श्माशने को करता है हम्हान दॉब करता है कि मैं आपसे नीचे थोड़ास झाल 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 capital goods R and capital goods T this may IGST IGST and IGST and remark इस तरह से column बनाना है अब 2 minute के लिए रुको मैंने SHRIP S R ठीक, capital goods S, R and T, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, हमारे प्रॉब्लम ना है, हाँ, S, R T या R S T जो भी है, मैंने ये तीन ही capital goods क्यों लिया, क्योंकि ये तीन ही common थे और इनका ही T E मुझे निकालना है, और इनके ही reversal निकालना है, और इनका ही मुझे T I निकालना है, और इनका ही मुझे T E निकालना है, बाकी तो exclusive थे, exclusive थे तो सवाल ही नहीं था, इसलिए मुझे तीन ही capital goods चाहिए थे, S, R और T, अब आप R S T कहो या मैं SR T कहोगा, मैं S पहले क्यों ले रहा था, क्योंकि वो इस मन्द का capital goods है, इसलिए आपको याद हो है, वो switch हुए है capital goods है, ठीक है, तो मैंने SRT लिया यहाँ पर, ठीक SRT, अब आपको क्या लिखना है, देखिए, अब हम step by step जाएगे, अब सबसे पहले, तो देखो, अब हमारा जो law क्या कहता है, law हमारा यह कहता है, मैं बहुत ही slow ले रहा हूँ, even though it is super 35, पर यह आपको fast में समझना ही नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पर, हमारा law यह कहता है, हम मैं कौन सी step लोगा, पहले C लोगा, okay, C वाली step लोगा, साथ में हम T, I, E भी निकालेंगे, proviso भी consider करेंगे, D और D का proviso भी consider करेंगे, फिर E और G, तो सबसे पहले step by step चलते हैं, मैं C, C मतल मैं electronic credit legend में credit ले रहा हूँ और उसकी life assume कर रहा हूँ 5 साल, I repeat, उसकी life assume कर रहा हूँ 5 साल, अब एक बात आपको बता दो, यहाँ पे लिखा है extended up to 5 years, मतलब आप 3 साल, 4 साल भी ले सकते हो पर maximum 5 साल, अब problem में अगर 3 साल दिया तो 3 साल लेना, क्योंकि law यह कहता है कि 5 साल maximum जाएगी, वैसे तो हर problem में default आपको 5 साल ही लेना है, पर कोई problem में 3 साल कहीं तो फिर 3 साल लेना, क्योंकि up to 5 years कहा गया है, I repeat, up to 5 years कहा गया है, तो बेटा यहाँ पे, आपको यहाँ पे up to 5 years लेना है, तो यह up to 5 years जो लेना है आपको, life जो है 5 साल लेनी है, तो सबसे पहल क्रेडिट ले लता हो, क्रेडिट कितना मिलने वाला है उसका, तो हमने कितना क्रेडिट लिया है, तो चलो, यहाँ पे amount of ITC to be transfer to electronic credit ledger, amount of ITC transfer to electronic credit ledger, आप मेरे साथ लिख सकते हूँ, क्रेडिट ledger A, इसको A denote करना, denotation use करो, मार्क से उसके लिए, तो मैंने S का 90,000 transfer किया, R का मैंने 1,80,000 उपर के table में मिल जाएगा, पर T का मैंने कुछ भी transfer नहीं किया और करना भी नहीं चीए, क्योंकि मैं already उसका credit ले चुका हूँ, ठीक है, ITC आप लिख सकते हो, already taken, taken, ITC already taken, यहाँ, remark में लिख जाना, refer, एक मिलाट, Note 1 and Note 4 Note 4 Note 1 and Note 4 ठीक है Second Second step क्या थी बेटा See तो हम credit ले चुके तो अब देखो मैंने जो common capital goods इस मत में खरीदा उसका भी ITC ले लिया और जो switch हुआ उसका भी ITC ले लिया हम TI बाद में निकालेंगे और जो switch हुआ उसका भी पूरा ITC मैंने ले लिया हम उसकी note भी लिखेंगे पूरा provision उसके बाद में next step है कि मैं इसको D D निकालू याने D क्या है तो D ये है कि electronic credit leisure clause C in respect of common capital goods whose useful life remaining remains during the tax period जिसे हम TC कहेंगे तो उसको हम नाम देंगे ITC of CG whose useful life remains during tax period थोड़ा wordings पे भी ध्यान रखना पड़ेगा आपको ITC of CG whose useful life life remains in tax period remains in tax period whose useful life remains in tax period TC अब मैंने आपको क्या कहा था मैंने आपको कहा था TC सबका अलग-अलग निकालना TC सबका अलग-अलग और देखो मैंने तीनों के column अलग-अलग किये है अगर मैंने तीनों के column अलग-अलग किये है मतलब भी obviously TC सबका अलग-अलग निकल रहा है तो इसका TC क्या निकलेगा इसका 90,000 जितना क्रेडिट लिया है इसका 1,80,000 जितना आपने क्रेडिट लिया है और देखो T का भी TC आएगा मतलब मैं T का क्रेडिट नहीं ले रहा हूँ पर मुझे आगे remaining useful life को bifurgate करने के लिए मुझे उसका TC जरू लेना पड़ेगा तो उसक ना उसका total ITC is shown in the invoice क्योंकि आगे remaining useful life को मुझे bifurgate करना पड़ेगा इसलिए मैं TC उसका ले रहा हूँ तो यहाँ पर यह मैंने इसका कोई reference note आपको नहीं देना है क्योंकि आपने पूरा पहले लिख दिया TC तो यहाँ कोई reference note नहीं है चलो discussion को आगे बढ़ाते है ठीक है अब third step क्या है अब TC तो आपने ले लिया अब आपको निकालना है TM TM के wording देखो क्या दिये है TM के wording यहाँ में उनने दिये है अब step number यह तो हो गया step number E the amount of input tax rate attributable to a tax period on common capital goods during their useful life okay तो ITC attributable to tax period मतलब इस month में okay on that common CG during their useful life we denoted as TM तो देखो उसको हम यह wordings आपको learn करनी पड़ेगी ठीक है ITC attributable to tax period to tax period during their useful life TM equals to TC divided by 60 चलो TC divided by 60 करते जाओ तो पहले आएगा 1500 दूसरा आएगा 3000 दूसरा आएगा 4500 यहाँ कोई special note नहीं 4500 तो ITC attributable to tax period during their useful life TM, TC यह निकल गया और 4th अब आपको निकालना है TE अब TE के वर्डिंग्स देखो क्या कहते है TE के वर्डिंग्स कहते हैं यहाँ पर amount of common credit attributable to exam supply ठीक है तो Now, amount of common credit attributable to exam supply, exam supply, now, यहाँ आएगा T equals to, मैं T M ले रहा हूँ, वो गलती से T आरे वहाँ पे, T into E by F, E aggregate, E total turnover in state, F aggregate, E total turnover in aggregate turnover in state, ठीक है, तो यहाँ पे, यह कितना आएगा, यहाँ आएगा आपका 500, कैसे आए 500 ब्राकेट में बताना, 1500 into 100 divided by 300, दियाए वेटा turnover हुनोने, total turnover, exam supply का turnover शेकर लेना, दियाए, 100 lakhs, 300 lakhs, यहाँएगा 1000, 1000 कैसे आएगा, तो 3000 into 100 divided by 300, और यहाँ आए 1500, यह पे बल, TE, यहाँएगा, आपका, 4500 into 100 divided by 300, 5th, amount to be reverse, to be reverse equals to T e, इतना reversal करना है आपको, to be reverse, 500, 1000 और 1500, ठीक है, 500, 1000, 1500, 6, period, period for which reversal to be done, reversal to be done. तो यह तो 60 months के लिए रहेगा, okay, as 60 months के लिए रहेगा, क्योंकि इसी बत में purchase किया था, तो 60 मेना reversal करना है आपको, अच अ耗ցमी रहेवाँ, तो फेवना रह ंतर रहे., वहाँना रहेऑंगा, प्योंकि मेंतर माचतर करना करना करना, थ dedi 된हरा करना करना रहे., जो respective month के होगे उसके accordingly आपको reversal जो करना है 60 month का आपको reversal करना है अब बिटा इसका कितने period R का तो चलो मैं problem में देखते है आर जो वो कह रहे है आर पहले exam के लिए supply हो रहा था अब वो 32 months वो exam के लिए use हो चुका है 32 months कैसे निकाले हैं उनने August से लेके तो मार्च तक August, September, October, November, December ये हुआ पांच मेना August, September, October, November, December ये पांच मेना 2017 का, 18 का, 12, 19 का 12, प्रस 3, प्रस 5, हां 32 मेना अब ये समझ लो, मार्च तक 32 months हो जाते हैं, मेरी बार समझ लो, मार्च 32 months हो जाते हैं अब यहां पर अगर आप August का भी मन कंसिडर कर लेते हो, क्योंकि, sorry August से लेके मार्च 2020 तक 32 months हो जाते हैं, लेकिन आप April, क्योंकि वो switch April में हुआ तो अगर आप April का भी कंसिडर कर लेते हो, तो वो 33 months हो जाएगा अब उपर वाले problem में, ध्यान से सुनो, मेरी बात ध्यान से सुनना confusion नहीं उपर वाले problem में, मैंने August में switch हुआ था, तो August का भी मन्त मैंने कंसिडर कर लिया था याने, यहाँ पर, सुरी, हाँ, अगर आप देखते हो, तो April to May, May to June, June to July और July to August, मैंने पतला इन्हें चार मैंने काट दिये थे, क्योंकि वो August, तो मैंने August का पार्ट भी consider कर लिया था, अगर इस principle पर जाओ, कि जो month में switch होता है, वो भी मैं consider कर लो और उसको काट दू, तो फिर वो 33 months हो जाएगे, I repeat, वो 33 months हो जाएगे, लेकिन अगर यहाँ पर, अगर मैं जो month में switch हुआ, वो month मैं consider नहीं करूँ, तो फिर यहाँ पर 32 months हो जाएगे, हमारे problem में, तो sir, मैंने यहाँ पर आपको दिया था कि subject to ICAI clarification, I repeat, subject to ICAI clarification, तो मैं यहाँ जो consider करूँगा, मैं उस problem से ही जाओगा, जो problem मैंने लिया है, लेकिन institute की statutory updates देखना, कि जो month में switch हुआ, वो month हमने consider करना क्या, तो यहाँ पर मैं 32 के जगा, 33 months ले लेता हूँ, ले जाएगे, फिर से ले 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 हुए, और कि मैं 32 तो इन मार्श तक खतो हुआ है, पर जो month में switch हुआ, वो month लेना क्या अगर मैं वो month ले लेता हूँ तो 33 months use हो गया अगर 33 months use हो गया तो remaining useful life कितनी बची 60 में से 33 months चले गए तो remaining useful periods 27 months बचा तो मेरे हिसाब से फिर यहाँ पे 27 months आना चीए यहाँ पे 27 months आना चीए is it clear पर यहाँ स्टार करके subject to statutory updates by ICAI यह लिखना जरूर subject to statutory updates by ICAI देखते ICAI इसके पर क्या updates देती है हम आगे देखेंगे लेकिन मैं 27 अभी फिलाल ले रहा हूँ इस पर मेरे कोई calculation बेस नहीं है क्योंकि calculation हो चुके है मैं TE निकाल चुका हूँ स्रीफ मुझे यह information देना है कि remaining useful life कितना प्रेट बागी है तो यहाँ यह जो है subject to statutory clarification और बेटा next जो अगर मैं लू यहाँ पे तो next T T जो है पहले taxable का था common में आया पर कब खरिया था जन्वरी जन्वरी 2018 मतलब 2018 के January to December 12 मैना 2019 के 12 मैना और आने कितने हैं 24 ओके फिर एप्रियल जन्वरी फर्वरी मार्च तक 27 और मैं एप्रिल भी consider करू तो 28 मंस हो जाएगे I repeat मैं एप्रिल भी consider करू तो 28 मंस हो जाएगे तो मेरे हिसाब से अगर मैं 28 लूँ तो वो भी again remaining आपको यह सीव information देना है आपको उससे जादा नहीं है तो यह 27 मंस और यह 28 मंस और कि यह calculation नहीं करना है सीव information देना है पर फिर से यह star subject to statutory updates by ICAI subject to statutory updates by ICAI ठीक है तो यह period तक हम reversal करेंगे उसके remaining useful life पर अब 7th number पर calculate करो चलो फटा फटा आजाओ amount to be added in output tax liability amount to be added in output tax liability to be added in output tax liability TIE for for CG are capital goods are capital goods R अब देखो हम TIE जो है वो स्रीफ R के लिए निकालेंगे क्योंकि कुछ पिरेट तक वो एक्जम्टेड के लिए यूज हुआ था कुछ पिरेट तक वो एक्जम्टेड के लिए यूज किया हुआ था इसलिए हम सिफ capital goods के R का TIE निकालेंगे इसका भी निकलेगा और last का भी का निकलेगा R का 5% per quarter और per quarter part of the quarter भी लिया जाएगा तो अगर मैं R को लेके चलू बेटा तो R जो है August 2017 मतलब यह August 2017 यह second calendar quarter है यह एप्रिल में जून नहीं July August September second calendar quarter मतलब 2017-18 के अगर मैं calculate करूँ यहाँ पे तो देखो 2017 और 18 के four quarters 17 और 18 के three quarters sorry three quarters 18-19 के four quarters 1920 के मतलब March तक four quarter और देखो 31st March 2020 तक four quarters हुए है लेकिन वो common switch हुआ और वो एप्रिल में हुआ इसलिए फिर मैं April का एक quarter भी लोगा यहने 2021 का one quarter यहने टोटल आप लिख लो side में तो टोटल कितने quarters हुए तो four plus four eight plus three 11 and 12 quarters यह total आपके 12 quarters हो जाते है बेटा यह 12 quarters का payment आपको निकालना है ठीक है तो 12 quarters का payment कैसे निकाल हो गया आप तो उसका credit लिया गया था एक लाक असी है जा तो यहाँ एक लाक असी हजार इन्टु 5 परसेंट इन्टु 12 यहने एक लाक आथ हजार का आपका payment आना ची है एक लाक आप हजार टी आ है आना ची है कैसे निकाला तो एक लाक असी हजार इन्टु 12 quarter इन्टु 5 % इन्टु 12 quarter इन्टु 5 % ठीक है यह आपका आगया तो बेटा यह है टेबल अगर आपको दिख रहा होगा तो यह टेबल है हमारा हमने सब क्यालकुलेशन किया नोट्स यह TIE की हम नोट नमबर मैं कम्माइन करूगा इसको TIE को नोट नमबर 2 के साथ ने स्री नोट नमबर 1 के साथ नोट 1 यह TIE की नोट नमबर 1 के साथ ठीक है अब लिखे नीचे लिखो नोट्स अब नीचे लिखो फटा फट नोट्स ठीक है पहला नोट लिखो पहला कात्र नोट लिखो नोट लिखो जैंको yen 1 as per proviso to rule 43 1 43 1 if c g if c g earlier use if c g earlier use for exclusively exempt supply exclusively exempt supply then exclusively exempt supply and then subsequently then subsequently subsequently use for common supply subsequently use for common supply then avail the itc as shown in invoice avail the itc as shown in invoice will the itc as shown in invoice and pay and pay the amount and pay the amount in bracket to be added in output tax liability to be added in output tax liability output tax liability bracket complete equals to 5 percent per quarter 5 percent per quarter or part thereof or part thereof or part thereof on itc availed on itc availed on itc availed on itc availed from the date of invoice from the date of invoice date of invoice next note number 2 write down note number 2 if c g purchase sorry if c g is commonly used if c g is commonly use for exempted and taxable supply for exempted and taxable supply for exempted and taxable in invoice amount of itc as shown in invoice amount of itc as shown in invoice shall transfer to electronic credit laser shall transfer to electronic credit laser next note number 3 note number 3 if a capital goods earlier use for taxable supply if capital goods earlier use for taxable supply if capital goods earlier use for taxable supply earlier use for taxable supply and subsequently transfer and subsequently transfer subsequently transfer for common use for common use for common use then then itc should not be taken then itc should should not be taken should not be taken in the month in the month when it is switch in the month when it is switch when it is switch because its itc already have been taken already have been taken already have been taken in the month of purchase already have been taken in the month of purchase first off but comma but comma the itc amount of such capital goods comma itc amount of such capital goods shall be considered shall be considered for calculation of tc for calculation of tc is eligible for full time of taxable tax under the month of purchase . तो देखो एक बार फिर से मेरी बास समझना यहां पर कि exclusively अगर non-business purpose के लिए है तो फिर तो उन्हों दिया कि नहीं मिलेगा लेकिन common के लिए कोई reversal नहीं है वो exempted के reversal है common use for non-business purpose उसका कोई reversal नहीं है तो वो situation में आपको ITC दे दिया जाएगा ठीक है तो यह था regarding to यहां पर दोसों जो आपका एक point आ सकता है दूसरा दूसरा rule 43 में block credit के बारे में कुछ नहीं लिखा है जैसे जैसे हम T3 निकालते है rule 43 में T3 निकालते है for block credit वो उसका ITC नहीं लेते है लेकिन कोई capital good जो block credit में आता है उसका क्या तो उसके बारे में कुछ नहीं लिखा है अब मैं यहां पर क्योंकि एक बार मैं आपको बहुत क्लियर लिकाओ कि जो eligible ITC है यहां clear words में है कि जो eligible ITC है वो आप continue कर लख सकते हो तो note number 2 लिखाओ note number 2 लिखाओ rule 43 does not talk rule 43 does not talk does not talk about capital goods about CG which is used in block credit sorry which is covered by block credit section 17 5 rule 43 rule 43 does not talk about capital goods use does not talk about capital goods covered sorry covered by section covered by block credit that is section 17 5 covered by block credit that is section 17 5 full stop even though rule 43 is silent even though rule 43 is silent rule 43 is silent the ITC of such capital goods shall not be allowed ITC of such capital goods shall not be allowed shall not be allowed as per section 17 5 as per section 17 5 of supply of goods made to non-business purpose by the other one to supply of goods made to non-business purpose के लिए भी है तो यह आपके turn or दिये हैं अब ध्यान से सुनो जब आप aggregate turn or निकाल होगे तो aggregate turn or निकालते वग ध्यान से सुनना आपका taxable supply total turn or निकालते वग आपका taxable supply, zero rate supply, exam supply और non business purpose के लिए भी वो भी consider होगा non business purpose यह भी consider होगा यह आपका total turn or माना जाएगा total turn or माना जाएगा कि उन्हों non business purpose के लिए हैं और exam supply का क्यों तो आपका e होगा यह, okay e होगा यह और f होगा यह, e by f ठीक है, उसके बाद में capital goods used in the business, उन्होंने a, b, c दिया है purchase is, okay cgst, sgst, यहाँ दो tax दिये, cgst, sgst और कब purchase किया उसकी details भी दिया है, okay, कब purchase किया उसकी details भी दिया, now, next अब देखो वो क्या कहते है, capital goods यह earlier use for exam supply, but from 1st August 2019, हम 1st August 2019, commonly used for making taxable as well as a exam supply अब बेटा, यह year मत, क्योंकि आप आप यह मत कहना कि सर, यह तो amendment 2020 में आया है, 2019 दिया है, इन मैं चोड़ो जाओ, मेरे से correction करना रहे गया है, आप वहाँ 2020 समझो, important concept, तो a ऐसा good से जो पहले exam supply के लिए use हुआ, बाद में common में आया, b, ऐसा है कि जो पहले taxable के लिए use हुआ और बाद में common में आया, और c, commonly used for making taxable supply, जिसको august में ही purchase किया गया, तो अब तो यहाँ पे मज़ा आएगा, यहाँ पे तीन capital goods दिये हैं, और तीन capital goods में कुछ नहीं, आप को अगर चाहो तो एक ही table, अब यहाँ दो table बनाने की जरुवत नहीं है, यहाँ पे, नहीं नहीं, जैसे हमने दो table बनाए, वैसे आप दो table बनाओगे, जैसे मतलब यह पहला table, इसमें ITC में दो column आएगे, ITC में CGST और SGST, capital goods A, B, C, तो A जो है commonly switch हुआ, इसलिए उसका ITC मिल जाएगा, B, taxable था, credit already लिया हुआ है, और C, इस मन्द में purchase किया, इसलिए credit मिल जाएगा, तो total credit, टाइटल यह रहेगा, total credit, इस पर provided back इसमें दो column आएगे, CGST और SGST, और total credit आपका इस तरह से लिया जाएगा, उसके बाद में बिटा next जो है, यहाँ, फिर second table आप ऐसा बनाओगे, इसमें क्या करोगे, इसमें आप capital goods जो August में purchase किया, याने C, A और B, और C, A और B में, अब यहाँ मैंने IGST के column किये, आप दो करोगे, CGST और SGST, CGST और SGST, CGST और SGST, CGST और SGST और last remark, और यह step follow करना, तो इसके पहले यह problem solve करना है, और बाद में illustration 2, मैं illustration 2 आपको homework देता हूँ, आप घर पे try तो कीजिए, homework देता हूँ, इसको हम आगे कल या उसके next session में, एक बार मैं 10-15 मिनिट का time देके, आपके साथ discuss करूगा, अभी तो मैं आपको homework दे रहा हूँ, try करो घर उपे, इसमें IGST के जगा, internal column, दो column आएगी, CGST और SGST, और हमने जो उपर steps follow किया है, वो step follow करके देखिए, आप try कीजिए, okay, problem solve करके, मैं आगे, okay, एक दो session में आपका कोई ने कभी ने कभी जैसी time मिलेगा, मैं ये point cover कर लोगा, ठीक है, done, तो आप try करो इसको, ठीक है, so दोस्तों आपने अभी अभी इसका problem देखा, I hope आपको समझ में आया होगा, अब next जो है पेटा, यहाँ IT से हमारे topic खतम हो जाता है, next हम topic स्टार्ट करेंगे, फि 43 पर अगर वो question पूछेंगे, तो मुझे नहीं लगता है कि remaining useful life कितनी बची है, वो आपको period लिखना पड़ेगा, लेकिन अगर वो लिखने की जरुवत पड़ी, तो आपको जो है, मैंने जिस तरह से solve करवाया है, वोई आपको method follow करनी है, so यहाँ हमारे chapter करतम होता है, IT से, तो दोस्तों, next topic हम देखेंगे payment of tax, ठीक है, इसमें एक amendment जो last time भी थी और उसको by section clarify किया गया, वो amendment section 49 में और एक notification था, rule 87.13 में PMT 09 के amendment, जो May में भी applicable थी और November में उसको और अच्छे से clarify किया गया, और उसके supporting section में लाया गया section 49, चलो, इसका तुर्णा मैं background आपका बता देता हूँ, इसको फिर से समझने की कोशिश करेंगे, और एक practical view में आपको दोगा, कि practically यह सब चीजे कैसी की जाती है, जिसका एक बहुत अच्छा चोटा सा video मैंने record करके रखा है, तो व GST को तिन सवा तिन साल हो गया है, आपको बहुत अच्छे से अब इसका knowledge आ गया होगा और office में भी आपने काम किया होगा, तो पहले restriction था कि आपने अगर पैसा CGST में, SGST में या IGST के tax में जमा किया है, तो आप CGST का tax का पैसा SGST के या IGST के इसमें यूज नहीं कर सकते थे, और CBA restriction tax का नहीं था, और कि ये restriction interest, penalty fees, यानि जिसमें जो कॉलम में आपने पैसा डाला है, वो ही major head या minor head के payment के लिए आप यूज का सकते थे, तो ऐसा बहुत सी बार पहले होता था, क्या, क्या आपने extra पैसा IGST के tax में डाल दिया, इंटरेस में डाल दिया, पर इस मन्त में liability IGST की नहीं, CGST, SGST की जादा है, तो आप वो cash leisure का पैसा, I repeat, वो cash leisure का पैसा IGST और SGST payment के लिए यूज नहीं कर सकते थे, पहले concept था, TTMM, तू तेरा मैं मेरा, मतलब जो आपने head में डाला है, उसी head के payment के लिए यूज कर सकते थे, फिर वो major head या minor head, ये provision हमने detail में discuss की थी office में देखी थी, लेकिन rule 87 जो है, इस से related notification आया, और 28 June 2019 को एक notification आया कि नहीं, अब आप ship कर सकते हो, क्योंकि इस से क्या होता था, कि लोगों का बहुत ज़्यादा परेशानी होती थी, परेशानी इस बात की होती थी, कि गलती से अगर IGST में ज़्यादा पैसा गया, अब सम कम हो गई, अब मन्त होने के बाद जो liability आई, वो CGST, SGST की ज़्यादा आई, तो अब इसमें option क्या होता था, एक layman क्या सोचता है, एक businessman क्या सोचता है, कि मैंने extra डाला हुआ पैसा है, cash laser में पैसा extra डाला है, IGST में डाला है, तो मुझे use करने दो न, किसमें use करने दो CGST और SG GST में, लेकिन दोस्तों, यहाँ पर government का restriction था कि पहले use नहीं कह सकते थे, लेकिन फिर rule आया, rule 87 के तुरू PMT0949 और PMT0949 के तुरू आप shift कर सकते थे, यह rule ने कहा, लेकिन क्या हो रहा था कि rule जो है, contrary हो रहा था section, क्योंकि उससे related कोई section नहीं थे, तो उसके लिए special section लाया जो rule को support करता है, और इस से related हम detailed discussion करेंगे, और वो detailed discussion में, मैं आपको पुरा practically बताऊगा कि यह amount कैसे shift होता है, और कि यहाँ पर, so दोसों, यहाँ, जो है, कि कोई भी major head और minor head में shift कर सकते हो, और वो major head minor head shift करते वक्त, आपको PMT09-4 common portal पर देनी है, पर यह complete procedure कैसी होगी, कि किस तरह से इसको देखा जाएगा, इसके लिए देखते है, यह video, जो आपको पूरी detail में यह amendment बताएगा, ठीक है दोस्तों, तो चलिए, next page पे amendment क्य होई है, थोड़ा मैं आपको इस amendments related बता देता हूँ, जो November 20 exam के लिए applicable है, payment of tax, interest penalty, another amount, section 49 में, subsection 10 और subsection 11, यह add किये है, अब section 49 के, अगर आपको याद होगा, तो हम section 49 तक हम discuss कर चुके थे, I repeat, 49.9 तक हम discuss कर चुके थे, अब subsection 10 और 11 क्या कहता है, इसका special discussion मैं यहाँ पे ले रहा हूँ, और यह बहुत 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 important है, for your exam, ठीक है, क्या कहता है, देखो, तransfer अन्य अमां आप क्या ठेक्र और सेस एक्सेटरा ट्रांस्पर एनियम हो जैसा मैंने आपको अभी अभी पढ़ाया कि आप जो भी पैसा मेजर हेड एंड माइनर हेड में डिपॉजिट करोगे जो हेड में आपने डिपॉजिट किया उस हेड के पेमेंट के लिए ही यूजिट करना पड़ेगा आप बिलकुल भी शिप नहीं कर सकते इसके वज़े से बहुत से लोगों को प्रैक्टिकल डिफिकल्टी जा रही थी कि हमना हमारा ही पैसा है हमने ही डिपॉजिट किया हुआ है सुनना दैन से हमारा ही पैसा है वंने ही डिपॉजिटे किया हुआ है। ठीक है और यह जो है गर्मम्न आपारा ये बिद दूजारा थे जिस्टी के तरह इख ज़ए इख ये हृजित गलती से मुने जो चीजीएषी तो ऐसे सिचुएशन में, यहां पर, यह हुआ कि continuous industry से demand आई, कि नहीं, हमें option दो कि हम shift कर सके, डबल डबल पैसा क्यों दे भाई, हमें option यह दिया जाए कि हम shift कर सके, हम डबल डबल पैसा नहीं देना चाहते, at last government मानी, और उन्हें आमेंडमेंड लाई, इस amendment का क्रक्स यह है, कि cash ledger के किसी भी हेड में, tax, interest, penalty, fees वगरे पढ़ाओगा, तो आप दुसरे कोई भी हेड में, दुसरा हेड में भी आपका, अगर CGST के हेड में पढ़ाओगा, तो IGST, HGST, UTGST, किसी दुसरे हेड में भी shift कर सकते हो, आप यह हेड में shift कर सकते हो, लेकिन उसके लिए, आप in such form and in such manner, subject to such condition, restriction as may prescribe, लेकिन, आपको हम फॉर्म बताएगे, उस फॉर्म में आपको, वो information बतानी पड़ेगी, और उस फॉर्म से shift करना पड़ेगा, तो उसका तरीका, उसका फॉर्म हम सब बताएगे, और कि वो common portal पे आएगा, और उस तरीके से आपको shift करना पड़ेगा, हाँ, अगर आप ये तरीका यूज नहीं करते हो, तो जो हेड में आपने पैसा डाला है, उसी हेड में, इसलिए, फंडामेंटली, यहाँ पे हमें यही धार रगना है, कि जो हेड में पैसा डाला है, major हेड और minor हेड, उसी मेजर हेड और minor हेड के द्यां से सुनो मेरी बाग, लेकिन यहाँ पे बेटा, अगर आपको shift करना है, तो फिर फॉर्म जो अभी मैं नीचे बताऊगा, पूरी complete procedure common portal के आपको बताऊगा, तो वो फॉर्म जो है, उस फॉर्म को आपको fill करना पड़ेगा, उस फॉर्म के थूर्म जिस तरह से procedure common portal पे दी गई है, वो procedure follow करके आपको जो है, यहाँ shift करना पड़ेगा, now, where amount has been transferred to electronic cash ledger under this act, the same shall be deemed to be deposited in the said ledger as provided in subsection 1, तो subsection 10 से, अगर कोई amount हमने transfer किया, वो उसी तरह से माना जाएगा, जैसे आपने अभी अभी deposit किया हो, under subsection 1 by NEFT अगरे, तो जैसे हम NEFT से पैसा डालते हो, उस head में, जैसे हम यहाँ पे RTGS से पैसा डालते हो, उस हेड में, तो जिस तरह से आप यहाँ पैसा डालते हो, वो उसी तरह से माना जाएगा, कि यस, come on, वो उसी तरह से माना जाएगा, कि आपने shift किया मतलब आपने पैस डाला है, अब एक बात आपको जानकर एक लिए बताता हो, एक्जाम के लिए इतनी इंपोर्टेंट नहीं है, क्या हो गया था, रूल 87.13, ये 20th June 19 में अप्लीकेबल करवा दिया, याने ओपर जो मैंने एक्स्प्लेइन किया है, ये प्रोसीजर बाय रूल पहले आ गही थी, लेकिन कुछ लोगों ने इसके ओपर अबजेक्शन उठाया, और अबजेक्शन ये उठाया कि जब सेक्शन अलाओ नहीं करता है, सुनो, जब सेक्शन अलाओ नहीं करता है, तो रूल कैसे प्रिवेल होके, तो इसलिए, फिर फाइनांस अक्ट 2019 ने उससे सेक्शन भी लाय मतलब अब सेक्शन से भी वैलिडिटी मिल गई, और रूल तो पहली ही चेंज करके रखा हुआ था, ओके रूल 87 यहां पे 13, देखो, वही कहता है, रजिस्टर परसन में, on common portal, transfer, any amount of tax, interest, penalty of fees, और any other amount available in electronic cash ledger under this act, to electronic cash ledger of integrated tax, central tax, state tax, और union trade tax, in PMT 09 चालान, तो सेक्शन और रूल अब एक alignment में लाएगे, और GST में ऐसा हो रहा है, पहले रूल दे दिया जाता है, फिर बात मतलब अरे इसके तो validity नहीं आ रही है, फिर section अमेंड करो, फिर finance act 19, 20, जो भी होगे उसके साब से section अमेंड करो, और फिर वो rule को validity लो, ऐसा बहुत गरबर च के लिए, और कि ये section भी आ चुका है, रूल भी आ चुका है, और उन्होंने form दे दिया है, क्योंकि section ये कहता है, ऐसा form और ऐसी procedure जो prescribe होगी, और rule में form जो prescribe हुआ है, PMT 09, ओके, ये form prescribe हुआ है, तो अब आप PMT 09 के थुरू, किसी भी head का, minor head, major head, किसी भी minor head का balance, किसी भी other minor head और major head में shift कर सकते हो, मतलब, okay, example की तोर पे last problem में हमें जो difficulty जा रही थी, क्या difficulty जा रही थी, कि हम IGST का balance, CGST, HGST में shift नहीं कर पा रहे थे, या interest हम tax में shift नहीं कर पा रहे थे, लेकिन आप जो है, हाँ, अब ये shift कर सकते हो, देखो कैसे, CGST का HGST में, CGST का CGST में, CGST का HGST और IGST में, interest late fee और any tax ये भी shift कर सकते हो, जैसे IGST के interest minor head में balance है, और आपको CGST के interest minor head में balance ही है, तो वो भी आप shift कर सकते हो, तो अब पुरा free shifting अला हो गया है, कोई भी किदर shift हो सकता है, लेकिन ये आप मनमानी नहीं कर सकते, इसके लिए अगर आपने गलती से कई extra deposit कर दिया फॉलो करके आपको ये पूरी shifting करनी पड़ेगी, अब PMT09 की procedure exam में तो नहीं पूछी जाएगी, पर मैं common portal पे PMT09 की procedure कैसे follow होती है, ये आपको समझाने की कोशिश कर होगा, तो मैं video start करता हूँ, उसका, वेल, तो देखें पेटा, ये common portal पे, आपके पास, जैसे मैंने एक example के लिए लिया, common portal पे मेरे पास balance जो है, cash ledger में 22,491 है, और यहाँ option दिया है, electronic cash ledger, PMT09 for transfer of amount and view file GST PMT09, ठीक है, तो यहाँ transfer of amount के लिए हम आगे बढ़ेंगे, कि बुझे अगर amount transfer करनी है, तो यहाँ से में क्लिक कर सकता हो, या direct में service portion से भी जा सकता हो, तो यहाँ जैसे अगर आप देखोगे तो services दी है, services में आप यहाँ laser और laser में, आप अगर देखोगे तो आपको जाना है cash ledger में, ठीक है, अगर आप cash ledger में आओगे सामने, तो cash ledger की मेरी situation जो है, वो देखिए क्या है, य अगर यह cash ledger आपके सामने आ गया, तो मेरे major head integrated tax, central tax, state tax, sales, etc. और minor head tax, interest, fees, penalty, another, अगर आप carefully देखते हो, तो integrated tax में, यहाँ पे cash ledger है, और cash ledger के integrated tax में, मेरा 22,223 का balance पढ़ा हुआ है, और state case में, यहाँ पे, yes 22,223 का balance पढ़ा हुआ है, और state case में, यहाँ पे, yes 22,223 का balance प rate case में, 268 का balance मेरे पास, okay, tax में पढ़ा हुआ है, total 22,491 का balance मेरे पास पढ़ा हुआ है, और यह मुझे shift करना है, और समझ लो, यह मुझे cgst में shift करना है, okay, थोड़ा अगर आप यहाँ पे नीचे आओगे, देखे, हाँ, तो यह जो है cash laser balance preview updated balance, यह इस में, जब मैं shift कर दूँगा, ट्रांसपर कर दूगा, तो updated balance आपको मिल जाएगा, अब यह तिसरा कॉलम देखिए, यहाँ फिर से कह दूँ, कि जब मैं transfer कर दूगा, तो आपको यह पूरा update होके मिल जाएगा, okay, अब मैं transfer का नीचे, add record, अब record में, मुझे major head IGST में, वहाँ से IGST का major head था, उस में, IGST के major head में, tax में मेरे 22, 22, 23 पड़े हुए है, ठीक है, तो मुझे tax से उठाना है, और उस में मेरे पास 22, 22, 23 अवेलेबल है, अब यह IGST का tax का मुझे shift करना है, दूसरे major head में, दूसरे major head CGST में shift करना है, मैंने CG कर दिया और C GST कि यह पर बेटा और टैक्स इसमें शिप्ट करना है ऑके यह था किसी भी शिब्स कर सकता हूं टैक्स में इंटेस में पिणाल्टी में फीज में अबर मुझे टैक्स मैं शिप्ट करोग नथा किसी भी अब हेड में जा सकते हो, तो मैंने उतना अमाउंट 22, 22, 23 यहाँ पे शिप्ट कर दिया, शिप्ट करने के बाद यहाँ पे सेव कर दिया, सेव करूगा तो यह वार्निंग आएगी, कि क्या मैं यह ट्रांसपर करना चाहता हो, यस, यह जो है, I want to transfer, मैं यह यह याँ यह करूगा यह पे क्लिक करने के बाद यह से वो मुझे ररिफाय कर वाएगा, मैरा ट्रांसेक्शन लॉग क्रियेट होगा, कि मैंने जो है मेजर हेड इच न इसे, शिप्ट किया है और यह 22, 22, 23 शिप्ट किया है, और वो tax में shift किया हुआ है अगर मैं यहाँ click करूँ तो वो tax में shift किया हुआ है तो ऐसे case में जैसे मैं file यहाँ पर process करूगा बिटा तो process करने के बाद देखो अब जो IGST का balance है जो revise updated balance आएगा अब CGST में आ चुका है और accordingly total में आ चुका है इस तरह से वो shifting हो जाएगी यहाँ पर तो यह process है PMT09 के थ्रू आपको shift करना पड़ेगा accordingly अब मेरा balance अपडेट हो गया है CGST में जा चुका है और मेरा transaction log भी create हो गया है मेरा process और proceed to file अब मैं यह ultimately file कर दूगा file होने के बाद यह मेरा balance shift हो जाएगा और बाद में मैं use कर पाओगा तो यह पूरी process में आपको explain किया कि balance आपको common portal से कैसे shift करना है क्या करना है वापस हमारे discussion पर आते है तो मैं आपको इतना ही कहना चाहूगा कि अब उन्होंने PMT09 के थ्रू सबी restriction हाटा दिये है किसी का भी balance आप चाहो तो कही पे भी shift कर सकते हो very important किसी का भी balance आप चाहो तो कही पे भी shift कर सकते हो is it clear? चलिए next page पे आते है एक illustration लेते है यह illustration से और concept को समझने की कोशिश करते है ठीक है? चलो, देखिए illustration यहाँ पे Mr. Smart Private Limited has deposited following amount in its e-cash ledger under the major head tax by creating chalan on GST portal apart from tax amount has also deposited certain amount under minor head after which position of e-cash ledger for the month of December is as follows IGST में यह major head IGST में tax में 25,000 deposit किया interest में 2,000 total 27,000 CGST में 15,000 और SGST में 15,000 ठीक है इतना deposit कर दिया उसने cash ledger में for the month of 2019 his e-credit ledger shows the gross amount उसका credit ledger भी कुछ amount बता रहा है उसका electronic credit ledger output tax IGST IGST उसका output tax payable 52,000 उसमें से credit उसने use किया 30,000 नेट ठीक है यह utilize किया हुआ टेबल है तो उसकी liability 52,000 है credit ledger से 30,000 यूज कर लिया है net payable 22,000 है अब यह net जो payable है उसके लिए cash ledger यूज करेगा net जो payable है उसके लिए cash cue की credit ledger यूज कर चुका है ठीक है तो ऐसा net liability उसकी credit ledger यूज करने के बाद जो आ रही है वो 22,000, 20,000 और 20,000 आ रही है अब IGST के 22,000 आपको pay करना है और आपके पाद tax में 25,000 है इनप balance है तो अब देखो यहाँ पे आपको IGST के आपके पास IGST में cash ledger में आपने deposit किया था पच्चिस अजार उसमें से liability आपकी 22,000 आपके पास balance बचा है तीन हजार रुपए और interest का वैसा का वैसा CGST का अब देहन से देखना CGST का liability आपका 15,000 है उसमें सोरी CGST का cash deposit 15,000 है देहन से देखना CGST का cash deposit 15,000 है liability 20,000 है 5,000 आपका payable था अब यह 5,000 पेमेंट के लिए और SGST का भी 5,000 तो अब आप कैसे use कर सकते हो तो अब आप PMT 09 का use कर सकते हो या आप अपने जेब से क्यूद होगे आपके पास excess balance पड़ा हुआ है आपके पास IGST का 3000 excess balance है interest के 6000 excess balance है और इस बार का interest कोई payable है नहीं आपको आपको tax liability payable है interest payable नहीं है तो आप वहाँ से भी balance उठा सकते हो तो अब देखा आप balance कैसे उठा होगे CGST का 5000 payment के लिए आप IGST के 3000 उठा सकते हो tax column से और IGST के tax column से यहाँ से 3000 उठा लिए और ये CGST में interest पड़ा हुआ है 2000 तो CGST का interest भी आप 2000 उठा सकते हो इसे 5000 उठा सकते हो SGST का 5000 आपका payable है पर आपके दो interest अभी भी बाकी है ये IGST का बाकी है ये बाकी है तो आप ये दोनों interest वहाँ से उठा के वो यूज कर सकते हो balance 1000 आपका payment आएगा in simple word आप cash में क्यों दोगे आप धान से अगर ये problem पड़ोगे तो आप cash में क्यों दोगे आपके बाद जहाँ जहाँ balance है PMT 09 में यूज करो वहाँ से balance shift कर दो और पेमेंट के लिए यूज कर दो बात कतम पेमेंट के लिए यूज कर दो ठीक है तो ये problem में मैंने ये समझाने की कोशिश किया कि आपके अगर other head की liability आ रही है और एक head में किसी भी minor head में extra balance पड़ा होगा तो अभी हमने जो amendment देखी इस amendment को द्यान में रखते हुए आप वहाँ से balance उटाओ और वो जो balance है जो आपकी liability आ रही है वो liability payment के लिए आप use कर सकते हो तो यह पुरा discussion हमने किया regarding to electronic cash ledger I repeat electronic cash ledgers related हमने यह discussion किया है चलो तो दोस्तों आपने अभी देखा कि section 49 में amendments लाएगी for transfer of excess cash balance in cash ledger in major head और minor head और साथ साथ में rule 87 sub rule 13 जो पहली लेके आ गये थे जून में तो वो जो rule को था support दे दिया गया section के through तो यह amendments थी जिसका detail complete procedure भी मैंने आपको यहाँ पर पढ़ाया है तो यह amendments थी जहां तक है major head और minor head के balance shift करने के लिए लेकिन और कुछ amendments हुई cash ledger और credit ledger पर कुछ restrictions लाए गये तो यह amendments अब हम देखते हैं आगे section 53A में along with rule 86 and etc. तो चलिए हम देखते हैं यहाँ पर next amendment क्या है अगर हम section 53A देखें तो transfer of from electronic cash ledger अब यह क्या कहता है देखेंगा where the amount has been transferred from electronic cash ledger under CGST Act to electronic cash ledger under SGST और UTGST मतलब जैसे CGST के major head से SGST और UTGST के major head में shift कर दिया जो अभी अभी हमने देखा last discussion में तो अब क्या हो गया पहले पैसा आपने deposit किया था CGST में अब वो CGST में पैसा deposit किया इसलिए central government ने collect करके रखा हो पैसा लेकिन CGST का पैसा फिर आपने PMT 09 चालान से SGST और UTGST में shift किया अब SGST और UTGST में आपने जो shift कर दिया तो अब वो पैसा जो है state का होना चाहिए तो section 53 एक क्या कहता है section 53 एक कहता है कि जब आप CGST से SGST या UTGST में shift कर देते हो तो government shall government मतलब central government shall transfer to the state account और union territory account and amount equals to amount transfer from electronic cash leisure in such manner and within such time as may be prescribed तो यहाँ पे central government भी क्योंकि पहले पैसा central government ने collect किया तो central government में भी central government भी यहाँ पे वो पैसा respective state account में transfer कर देगी या union territory के account में transfer करेंगी और vice versa मतलब यह तो हम central law देख रहे है state law में भी section लाया गया 53 ए जो state law हमारे syllabus में नहीं है तो state law में भी ऐसा section लाया गया होगा और state law में भी बिटा यहाँ पे अगर कोई SGST का पैसा CGST में shift कर दिया जाए तो वो पैसा shift कर दिया जाएगा central को तो यह 53A एक्जाम के हिसाब से इतना important नहीं है लेकिन यहाँ amendment थी नया section इंट्रोडियूस हुआ मैंने यहाँ पे consider कर लिया for our discussion जो भी मैं exam के सबसे important को आपको बहुत अच्छे से पढ़के जाना है उसके बाद में rule amendment electronic credit laser यह important amendment है इसको important star करना electronic credit laser पे कुछ restrictions जो वो क्या किया देखो refund of tax that has been wrongly or in excess by utilizing ITC इसमें sub rule 4A introduced किया गया तो आप payment of tax में rule 88 देखोगे sorry 86 देखोगे तो आपके पस regular books होगी या फिर मेरा fast track course की book होगी जो भी होगी उसमें payment of tax chapter निकालो और rule 86 निकालो rule 86 में आपका electronic credit laser कैसे use करना चाहिए और उसमें कौन सा पैसा आएगा उसकी details दिये उसमें sub rule 4A introduced किया गया है दान से सुनना उसमें sub rule 4A introduced किया गया है अब यह sub rule 4A क्या कहता है sub rule 4A यह कहता है where a register person has claim अब देखो यहाँ पे यह क्या कहता है where a register person has claim refund of any amount paid as a tax wrongly paid or paid in excess for which debit made from electronic credit laser or of the said amount if found admissible shall be recredited to electronic credit laser by the proper officer by an order under PMT 03 थोड़ा इस point को आप अच्छे से समझने की कोशिश करना यह point क्या कहता है देखो मैं explain करता हूँ क्या हुआ था कि यहाँ पे यह समझ लो supplier है और यह outward supply कर रहा है और इसके पास ICG या IS का ICG और IS का ITC पड़ा हुआ है ठीक है तो इसके electronic credit laser में ध्यांसे देखना electronic credit laser में उसका ITC balance पड़ा हुआ है 50 रूपीज और उसके electronic cash laser में electronic cash laser में उसके पास balance है मैं उसको individual कर नहीं कर रहा हूँ CGST, SGST, IGST जस्ट मैं आपको कंसे बता रहा हूँ balance है 25 रूपीज ठीक है अब उसकी output tax liability कोई tax calculate किया उसने और वो tax जो calculate किया वो था यहां पे 75 रूपीज ठीक है अब वो tax तो उसने government को pay कर दिया okay paid to the government जहां से देखना paid to the central government government को pay कर दिया central state government water it में भी बाद में पता चला कि यह amount जो pay किया गया वो wrongly pay किया गया wrongly paid याने जो नहीं देना चीए था वो pay कर दिया गया या excess pay कर दिया गया तो अब यह government को उसने जो pay कर दिया में भी wrongly pay कर दिया या excess pay कर दिया, तो यह 75 रुपीज का उसको refund मिलेगा, यह 75 रुपीज का उसको refund मिलेगा, अब पहले क्या होता था, यह बहुत अच्छा rule 86 जो है, तो यहाँ पे rule 86 में सब rule 4, यह बहुत अच्छा provision लाया, अब पहले लोग क्या करते थे, पहले 75 का cash refund ले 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 थे, cash में पैसा उनके पास आ जाता था, अब इंडारिकली क्या हुआ, 75 रुपे का आपने refund क्लेम कर लिया, इंडारिकली आपने electronic credit laser का refund cash में क्लेम कर लिया, मेरा statement ध्यान से सुनना, क्योंकि आपने यह 50 रुपे पे करने के लिए, 50 रुपे का ITC यूज किया, अब ध्यान से सुनना, 50 रुपे का ITC यूज किया, और 25 रुपे cash laser से यूज किया, ऐसे 75 रुपीज का आपने payment किया, यह यह गवर्मेंट को पे करते वक्त आपने ITC यूज किया, 50 रुपे का, और electronic cash laser यूज किया, 25 रुपे का, तो आपने 50 रुपे कैसे पे किया था, आपके outward tax liability, वो पे किया था आपने 50 रुपए और 25 रुपए ऐसे paid to the central government आपने 75 रुपई गवर्मेंट को pay कर दिया बात ने पता चला कि यह wrongly pay हुआ है यह excess pay की हुआ है तो ऐसे case में आपने क्या किया 75 रुपई का cash refund ले लिया अब आपने गवर्मेंट से 75 रुपई ले लिया मतलवी क्या मतलवी आपने electronic credit लेजर के 50 रुपई ले लिया क्यों क्योंकि आपने government को actual 50 रुपई नहीं दिया था आपने pay किया पर आपने credit लेके 50 रुपई का credit लिया और 25 रुपई का cash लेजर लिया लेकिन refund लेते वक्त आपको 75 क्यों क्यों उनको यह पता था कि access पे कर दो wrong payment कर दो जिसमें credit यूज कर लो क्योंकि credit के उनके पास access balance पड़े होते थे और बाद में जो है यहाँ पे refund claim कर लिया मतलब उनके credit को in cash कर लिया जबकि section 54 क्लियर ली कहता है कि electronic credit लेजर का balance का refund आपको सिफ दोई case में मिलता है बत दुसरा यहाँ पे inverted tax structure मिलता है बाकि अगर electronic credit leisure का आपका balance होगा तो वो उसका refund आपको कभी नहीं मिलेगा I repeat उसका refund आपको कभी नहीं मिलेगा electronic credit leisure के balance का तो लोगों के excess balance हो रहे है और उनको cash refund नहीं मिल रहे है तो वो यह तरीका use करते थे कि भई अब उनका export तो कुछ नह है, excess balance credit leisure मिलेजर में पढ़ रहे है तो अब वो यह तरीका use करते थे और यह तरीके में क्या करते थे गलती से excess payment कर दिया या गलती से wrong payment कर दिया और यह गलती से excess payment और wrong payment करके refund claim कर लेना और indirectly credit leisure का refund claim कर लेना तो अब ऐसा situation में 4 A आने के बाद important amendment और rule 86 में 4 A आने के बाद कर सकते मतलब क्या मतलब अब जब गौवर्मेंट रिफंड देगी तो पूरा कैश में नहीं देगी और कि यह 75 रुपीज के लिए जितना आपने क्रेडिट लेजर यूज किया था कितना क्रेडिट लेजर यूज किया था तो आपने क्रेडिट लेजर यूज किया था पचास रुपए का तो यह 50 रुपीज आपका री क्रेडिट कर देगी आपको cash नहीं देगी आपको 50 रुपीज री क्रेडिट कर देगी और 25 रुपीज जो है आपको cash में refund देगी in short, in simple word जहां तक देखा जाए तो यहां पे अब यह चोरी बंद कर दिये government ने यहांने for a लाया गया क्योंकि पहले जो है पहले यहां पे electronic credit laser का balance भी cash में refund मिल जाता था अब वो refund नहीं मिलेगा अब वो आपको refund sorry cash में नहीं मिलेगा आपको refund किस तरह से मिलेगा तो आपको refund 75 का 50 रुपीज जो है आपके electronic credit laser में री क्रेडिट हो जाएगा और 25 रुपीज आपके cash laser में आ जाएगा तो फिर से एक बार परता हूँ where register person has claim the refund यानि अगर वो refund क्लेम कर रहा है of any amount paid उस amount का refund क्लेम कर रहा है जो उसने कैसे pay की थी a tax wrongly paid और paid in excess यानि उसने कोई tax wrongly pay किया या excess pay किया जिसका refund क्लेम कर रहा है for which debit has been made in electronic credit laser मतलब originally वो pay करते वक ध्यान जे सुनना originally वो pay करते वक उसने electronic credit laser को debit किया था यानि credit laser use किया था and it is found admissible it shall be recredited to electronic credit laser तो उसका by PMT03 मतलब क्या अगर उसने debit करके यहाँ पे पे किया था और वो refund claim कर रहा है refund admissible हो रहा है तो जितना amount debit हुआ था क्या credit laser को उतना amount credit हो जाएगा जितना debit हुआ था और बाकी का आपको cash laser से refund मिलेगा I hope यह provision आपको बहुत अच्छे से समझ में आई हो की okay rule 86 की rule 86A actually यह ITC से related है पर वो continuity में rule था पिछले मैंने यहां ले लिया okay ITC में अब क्या हो रहा बटा पिछले एक देर साल में dubby invoice पे credit लिये गए यह government के क्याल में आया okay बहुत सारी ऐसी cases मिल जाएगी जो fake company dummy company है उन्होंने invoice generate किया और उस invoice पे credit लिये गए है तो उसको control करने के लिए उन्होंने rule 86A लाया गया और 86A में कुछ बात है उन्होंने clearly कही चलो rule 86A जो है हम पड़ते है rule 86A क्या कहते है condition of use of amount available in electronic credit ledger important for exam exam के लिए important करना ये भी rule क्या कहते है देखो commissioner or an officer authorized by him in his behalf not below the rank of assistant commissioner having reason to bill you that credit of input tax credit available in electronic credit ledger has been fraudulently available or is ineligible in as much as अब दो चीज़े है fraudulently available or is ineligible is as much as okay मतलब यहाँ पर द्हान से सुनेगा कि अगर हमारे commissioner को या authorized officer को लगा कि आपने कोई essay invoice का credit लिया जो fraud किया गया है उसका fraud किया गया है मतलब commissioner को doubt है कि जिसके invoice पर आप credit ले रहे है वो dummy company है fake company है या fraudulent invoice पर आप credit ले रहे है या आपका invoice आपका ITC ineligible ineligible क्यों है क्योंकि block credit होगा ineligible क्यों है क्योंकि आपका supplier तो genuine होगा पर उसने GSTR 2A में अपडेट नहीं किया होगा या उसने GSTR 1 नहीं किया ने जो आपको invoice दिया एक तो fake होगा या फिर अभी आपको eligible credit में नहीं आता है क्यों क्योंकि वो block credit में है या फिर वो 10% के criteria में है तो ऐसे case में देखो क्या कहते है the credit of input tax have been availed on the strength of the invoices or debit note or any other document prescribed under rule 36 issued by a registered person who has been found non-existent not to be conducting any business from any place from which registration has been obtained or without receipt of goods or services or both मतलब आपके पास ऐसा कोई invoice है या कोई debit note है और ऐसे registered person का invoice है जो existence में ही नहीं है very important ऐसे कोई registered person का invoice है जो existence में ही नहीं है या कोई business नहीं कर रहा है या फिर उससे अभी तक आपको goods or services received नहीं हुआ है अब देखो section 16 अगर आप पढ़ते हो ITC chapter का तो जब तक आपको goods or services receive नहीं होती है आप ITC नहीं ले सकते हो ओके ineligible है आपका ITC क्यों नहीं आपके पास invoice आ चुका है दोस्तों तो ऐसे case में कि अगर ये दो situation होगी एक तो जो supplier है वो completely fake है उसका कोई existence नहीं है या उसका कोई place of business नहीं है जो registration में बताया गया या फिर जहां तक देखा जाए कि या goods or services आपको नहीं मिलिये तो ITC available in respect of any supply tax charge in respect of which has not been paid to the government और या फिर हो सकता है आपने ITC लिया है जिसका tax government को नहीं पे किया गया मतलब आपने SS supplier की invoice by ITC लिया गया जिसका tax government को नहीं पे किया गया रजिस्टर परसन अविलिंग दे क्रेडिट आप इंपूट टेक्स है यह क्या कह रहा है यह क्या कह रहा है कि जो credit ले रहा है एक मिनट जो clause 1 में जो है जो credit दे रहा है मतलब वो supplier के बारे में कह रहा है तो C clause में वो कह रहा है कि जो credit ले रहा है उसका ही existence नहीं है और कि उसका कोई place of business नहीं है और D clause और रजिस्टर परसन अविलिंग एनी credit of input tax is not in possession of an tax invoice और debit note और एनी अदर document prescribed under rule 36 या जिसने credit लिया है उसके पास invoice या कोई documents नहीं है जो rule 36 में prescribed किये गए है में for reason to be recorded in writing not allow debit of an amount equivalent to such credit in electronic credit leisure for discharge of any liability under section 49 और for claim of any refund of any unutilized amount अब देखो वो क्या कहते थो आप सिम्पल वर्ड में समझ लो अगर हमारा commissioner और authorized officer को ऐसा लगा कि कोई credit आपको ineligible है जो credit आप या fraudulently आपने अवेल किया है या फिर ineligible है कौन कौन सी बातों पर such as एक जो supplier है उसका कोई existence नहीं है या फिर जो supplier है उसका कोई place of business नहीं है या फिर उससे अभी तक goods or services आपको मिली नहीं है या फिर आपको आपने जो invoice ITC लिया है supplier ने उसको pay नहीं किया हुआ है या फिर यहां जो credit ले रहा है उसका existence doubtful है और कि उसका कोई place of business नहीं है या आपको जो है आपके position में अभी तक tax invoice या debit note वगरे नहीं आई है तो ये cases में officer को लगेगा कि yes either आप fraudulently credit ले रहे हो या फिर अभी तक credit आपको eligible नहीं हुआ है तो ऐसे case में आपका buy and order वो online account freeze कर सकता है electronic credit leisure और कि कुछ amount तक यहने वो amount calculate करेगा और इतना amount आप क्यों ना अपने credit ले लिया हो तो आप debit नहीं कर सकते याने उतने amount तक आपका account freeze कर देगा आपको debit allow नहीं करेगा और के against the discharge of liability या आपको किसी भी तरह का refund allow नहीं करेगा तो ना debit allow करेगा आपको या भी कोई unutilized amount का आप credit नहीं ले पाओगे sorry refund नहीं ले पाओगे the commissioner or officer में upon being satisfied that condition for disallowing debit of electronic credit ledger अवो no longer exit allow such debit लेकिन बाद में invoice आ गया या फिर आपके supplier ने payment कर दिया या फिर ये प्रूँ हो गया कि place of business था याने जिस वजह से आपका debit उनने disallow कर दिया था याने debit जो है आपका रोग दिया था electronic credit ledger का आपको यूज करने नहीं दिया अगर वो चीजे नहीं रही ओके कि जो शर्त condition पे disallow हुआ वो अब नहीं रहा तो बाद में वो ओपन कर देंगे और आप उतना credit यूज कर सकते हो such restriction shall cease to affect after expiry of one year from the date of imposing such restriction लेकिन ओके ये restriction ज्यादा से ज्यादा एक साल रहेगा एक साल के अंदर officer अपनी inquiry complete करेगा उसके बाद ये restriction नहीं रहेगा आप अपना credit बाद में use कर सकते हो तो ये rule 86-A लाया गया जो restriction था specially on ITC इस तरह से हमने ये topic complete किया भीटा payment of tax इसमें पहली amendment थी कि आप जो है credit अब major head minor head का shift कर सकते हो दूसरा section 53-A लाया गया section 53-A cash leisure जो है उसमें settlement है central or state का वो exam की सबसे important नहीं है rule 86 में 4-A जो बड़ा important है कि आपको जब refund दिया जाएगा तो refund पूरा cash में नहीं दिया जाएगा जितना tax payment के लिए जिसका आप refund claim कर रहे हो tax payment के लिए जितना credit use किया उतना recredit होगा और बाकि cash में दिया जाएगा और ITC utilization पे अब commissioner को या उसका authorize officer को power दे दी गई है कि वो आपके electronic credit leisure pay restriction डाल सकता है तो यह कुछ छोटी जोडी amendments थी in payment of tax तो यहाँ यह chapter हमारा complete होता है next discussion payment of tax में हम TDS and TCS इसके उपर करेंगे इसमें कोई खास amendment नहीं है एक छोटी सी proviso for extension उन्हेंने add किया गया है जैसे section 52 में monthly statement आपको यह पता है कि यहाँ पर अगर कोई TCS काट रहा है तो वो situation में उसको monthly statement देने पड़ते हैं तो TCS का statement आपको monthly basis पे submit करना पड़ता है और वो electronically आप यहाँ आप submit करोगे इसमें एक proviso add किया गया तो यह monthly statement GSTR 8 में जाता है और अगले मैने के 10 तरिक तक आपको यह monthly statement GSTR 8 में यहाँ पे ECO को submit करना पड़ता है ठीक है तो इसमें सिर्फ एक proviso उन्होंने add किया और वो proviso क्या add किया देखा बड़ता provided that commissioner में for reason to be recorded in writing by notification extend the time limit of furnishing the statement for such class of register person as में भी specified दे रहो अब जैसा यह COVID-19 के वज़े से यह GSTR implementation के वज़े से लोगों को जो specially issue electronic commerce operator इनको थोड़ा time लग रहा है monthly basis पे statement नहीं दे पा रहा है क्योंकि monthly basis पे GSTR 8 में 10th of next month में इनको अपने यहाँ पे statements देने पड़ते हैं तो यह नहीं दे पा रहा है तो इनको यहाँ extension मिलना ची यह गवर्मेंट ने बात कंसिडर किया और यह power commissioner को दिया और commissioner इनने extension दे सकता है प्रवाइड फॉज़र अट एनी extension of time limit notified by commissioner और state or commissioner of union territory tax shall be deemed to be notified by commissioner चलो कभी-कभी क्या हो जाता है कि यहाँ पे central department ने यह नहीं दिया यह state department ने दिया मतलब अगर state commissioner यह union territory commissioner यह notify करता है तो अगर state वालों ने notify किया तो वो ऐसा समझा जाएगा कि central ने भी notify कर दिया मतलब उतना date extend कर दिया जाएगा और यहाँ पे वो extension continue रहेगा for submission of JSTR 8 next यहाँ पे annual return जैसे ECO under section 52 annual return देना पड़ेगा और वो annual return GSTR 9B में यहने इनको monthly statement तो देने ही है साथ साथ में इनको बेटा annual return भी देना है और यह annual return यहाँ पे 31st day of the December of the financial year तो TDS और TCS में annual return की provision है ठीक है उसमें भी इन्होंने annual return का time limit extension का power दिया गया है तो कमिशनर में on recommendation of council for reason to be recorded in writing by notification extend the time limit of furnishing annual return for such class of register person as may be notified और state commissioner अगर ही notification दिया तो वो central का भी माना जायागा तो इसमें specific ऐसी कोई amendment नहीं जो exam में पूचा जाएगा लेकिन यहाँ पे read कर ले तो section 52 में I repeat section 52 में यहां collection of tech TCS में extension की provision दोनों case में लाएगी monthly statement और annual return यह commissioner extend कर सकता है और second अगर state यहाँ पे I repeat state government ने यह extension दिया हो तो वो central government का extension माना जाएगा तो यह था about the TDS and TCS दोस्तों next chapter हम start करेंगे registration registration यह chapter में भी बहुत चोटे-चोटे changes है लेकिन हाँ इसमें एक जो notification section 23 के अंडर में दिया गया था पहले कि 40 लाग तक जो benefit threshold दिया गया specially supply of goods को और मोदी जी अभी add कर रहे है उसकी 40 लाग की जो बहुत पहले दिया गया था benefit तो दोस्तों पहले only supply of goods के लिए था अब service provider को भी दिया है उन्होंने ऐसा सुनने में notification अभी तक published नहीं हुआ है तो दोस्तों what your it may be हमें अभी politics में नहीं पढ़ना है पहले जो notification दिया गया था यहां पे 40 लाग का और वो motivation only supply of goods के लिए था उसको कोई legal backup नहीं था यहने जहां तक देखा जाए उसमें यह था कि भई आपने 23 का use करके दिया है पर 20 तो legality देता नहीं है उसकी read prediction भी file हुए थे और what your it may be तो अब section 22 में ही उसको specially legal backup दे दिया है section amend कर दिया गया by finance act 2019 तो अब सवाल यह आता है कि यह section में लिखा क्या गया है और किस तरह से इसकी नहीं drafting की और दुसरा एक important change registration chapter में उन्होंने किया है और वो है क्योंकि बहुत से लोगों को interest on loan advances और deposit के calculation में थोड़ा confusion था जैसे मुझे यादे और मैंने whatsapp पे ऐसे question बहुत entertained किये कि sir composition levy में I repeat composition levy में जब हम aggregate turn और निकालते है 150 lakhs और 75 lakhs तो वो aggregate turn और 150 lakhs 75 lakhs जो है उसमें हम loan interest अगरे exclude करते हैं मतलब अगर आपको interest on loan advances और deposit या discounting होगा तो वो exclude करते हैं तो यह सवाल थ्रेशोल के लिए भी था जब मैं 20 lakh का थ्रेशोल निकाल रहा हो यानि service provider जब 20 lakh का थ्रेशोल निकाल रहा है तो 20 lakh के थ्रेशोल कैलकुलेट करने के लिए अगर मैरा कोई interest income होगा तो क्या वो interest income exclude किया जाएगा या नहीं किया जाएगा बहुत से लोगों को यहां confusion था अभी वो भी clarity आ गही है और उसको भी amendments होई है तो section 22 में यह दो basic amendments होई है उसके बाद मैं section 25 में procedure में आधार बेस procedure लाईगी तो अब आधार authentication important कर दिया गया उसके बारे में भी हम बात करेंगे तो चलो आप में curiosity होगी कि सर जल्दी फटा फट बताई amendments क्या होई है तो यह amendments देखते हैं यहाँ पर section 22 में ठीक है section 22 में रेड करते जाता हूँ एक बार पूरा आपको अच्छे से पढ़ा देता हूँ जो थ्रेशोल से रिलेट था और आपके रिगुलर नोट्स होगी तो वह भी वाजी में रखो so that कि आप इसली को रिलेट कर पाऊगे कि amendment कहा कहा हुई है every supplier shall liable to registered under act in the state or union territory other than special category of state from where he makes the taxable supply of goods or services both मतलब ये clear कर दिया गया section 221 में कि हर supplier state में register लेगा ये union territory में registration लेगा हर वो place का जहां से वो supply कर रहा है okay makes the taxable supply of goods or services if his aggregate turnover in a financial year exceeds 20 lakhs याने अब आज भी basic limit जो है वो 20 lakhs की है पर कुछ cases में उन्होंने 40 lakhs allow किया गया है ठीक है तो ये 20 lakhs तक basic threshold दिया गया और special category of state के लिए नीचे उन्होंने clause लाया गया और special category of state को 10 lakh का उन्होंने limit दिया ये आपको पता है कि मतलब normal state के case में 20 lakh और special category of state होगा तो aggregate turnover in a financial year और वो है 10 lakhs जैसे ये बात भी आपको पता है कि जब हम composition levy की बात करते है तो preceding financial year लेते है लेकिन जब हम threshold की बात करते है तो preceding financial year नहीं लेते है जब हम threshold की बात करते है तो current financial year का aggregate turnover देखा जाता है और current financial के aggregate turnover के basis पे आपका यहाँ पे calculation किया जाता है ठीक है लेकिन as per amendment act 2018 the threshold limit has been revised to 20 lakhs in 6 specified category of state अब मैं तो आपको ये बात बे बता देता हूँ जिसकी proviso हम आगे पढ़ेंगे अगे ये proviso दिया है चलो पहले ये proviso पढ़ लेता हूँ और उसके base पर ये समझा देता हूँ ये proviso क्या कहती है provided further that government may at the request of special category of state and on recommendation of council here enhance the aggregate turn over referred in first proviso from 10 lakhs to such amount not explaining 20 lakhs and subject to such conditions and limitations as may be notified अब ये proviso क्या कहती है ये proviso कहती है कि वैसे तो special category of state में aggregate turn over की limit for threshold purposes 10 lakh ही consider होगी लेकिन कुछ state 20 lakhs रखना चाहते थे कुछ state अपने लोगों को खुश करना चाहते थे क्योंकि 10 lakhs की limit कम थी तो 20 lakhs रखना चाहते थे तो ऐसे case में फिर एक proviso एड़ की गई ये section में और ये section में proviso एड़ करके ये कहा गया कि अगर कोई state चाहे तो GST council को request करेगा और on recommendation of GST council ये special category of state में limit 10 lakhs से बढ़ा कर 20 lakh करी जा सकती है यानि कुछ state अपने लोगों को खुश करने के लिए 10 lakh नहीं 20 lakh रख सकते क्यों नो उनका status यहाँ पे special category of state हो ठीक है दोस्तों हाँ तो आज जैसे अरुनाचल प्रदेश आसाम है ये इनका इन्होंने जोड़ा अपना मन बना लिया और कि थोड़ा broad sense में इन्होंने अपने लोगों के लिए 10 lakh से जादा 20 lakh का थ्रिशुल सही समझा और वो प्रोविजो एड की गई और कुछ ऐसे स्टेट है क्यों ना स्पेशल केटेगरी आप स्टेट हो लेकिन यह लिमिट अब 10 lakh से जगा 20 lakh हो चुकी है जैसे कौन-कौन से स्टेट है और कि तो मैं पहले ये वाले देख लेता हूँ यहाँ पे जमुएन कश्मेर, अरुनाचल प्रदेश, आसाम, हिमाचल प्रदेश, मेगालिया, सिक्कीम, उत्तराकन तो यह स्पेशल केटेगरी आप स्टेट जो है यह स्टेट यह 20 lakh कर लिमिट रहेगा एक बात आपको नॉवेंबर अटेम के लिए फिर से एक बात बता दू और नॉवेंबर अटेम के लिए मुझे आपके स्पेशल यह कहना है कि एवंदो आर्टिकल 370 हड़ गया इवंदो यहाँ पे जमुएन कश्मीर और लद्दाग सेपरेट यूनियन ट्रेटरी होगी लेकिन वो अमेंडमेंट अभी अप्लीकिबल नहीं है मतलब आपको नॉवेंबर 2020 एक्जाम के लिए जमुएन कश्मीर को स्टेट ही कंसिडर करना है इसलिए आपको पुरानी प्रोविजन थी कि जमुएन कश्मीर और लद्दा की जो है स्टेट माना गया इसको स्टेट ही कंसिडर करना है और आपको 29 स्टेट ही लेने हैं I repeat आपको 29 स्टेट ही कंसिडर करना है ओके फॉर नॉवेंबर 2020 एक्जामिनेशन ठीक है अभी नया स्टेटस लदाक को उनियन ट्रिटरी और जमुएन कश्मीर को एक उनियन ट्रिटरी बट स्टेट लेजिसलेचर ये स्टेटस आपको नहीं देना है तो आज आपको 29 स्टेट सी कंसिडर करना है तो मैं आपको ये कह दू कि इन्होंने 20 लाग का लिमिट कंसिडर किया तो बचे चार ही ऐसे special category of state जहां 10 लाग का लिमिट आज भी है तो चार कौन से ऐसे state जहां 10 लाग का लिमेट आज भी है मनिपूर, मिजवरम, त्रिपूरा, नागलफ I repeat आपको ये लिन करना पड़ेगा मनिपूर, मिजवरम, एंजवरम, त्रिपूरा नागलफ M से भुलना मत, मनिपूर, नहीं तो कर दो के M से मेगा लेया, तो M मनिपूर मिजवनम तरिपूरा नागा लेन, तो यह आपको लेन करना पड़ेगा, यह चाज स्टेट में लिमिट जो दी गई, वो 10 लाग की लिमिट दी गई, और बाकी सब स्टेट में, जो बेसिक थ्रेशोल लिमिट है, वो 20 लाग कर दिया गया है, तो आज इसको याद कैसा रखे, यह बड़ी इंपॉर्टन बात है, कि आज हम इसको याद कैसे रखे, तो ऐसा समझे लाग, यह चाज स्टेट छोड़के बाकी सभी स्टेट में 20 लाग कर दिया गया है, चलो, यह तो अमने पढ़ लिया, इक जो सेकें, नेक्स प्रवीजो है, यहाँ पे, यह नेक्स प्रवीजो बडि मुड़ी इ neutron है, और यह नेक्स प्रवीजो यह अद गए है, यह क्या कहता है, यह कहता है कि यहँं पे, प्रॉइड तो गॉवर्मेंट च fix tutaj tohando, on recommendation of council announce the aggregate turn over 20 lakhs to 40 lakhs in case supplier who is engaged exclusively in supply of goods subject to such conditions and limitations as may be prescribed. अब मैं थोड़ा आपको बता देता हूँ, पहले एक notification आया था, notification number 10 2019, ये पहले आ चुका था, मैंने regular class मैं आपको पढ़ाया, मैं अपको भी applicable था, ये notification के हिसाब से, कुछ cases में 40 lakhs का limit थ्रेशोल दिया गया, I repeat, कुछ cases में 40 lakhs का threshold दिया गया, ठीक है, तो अब ये जो कुछ cases में 40 lakhs का threshold दिया गया था, अब ये जो threshold दिया गया था, ये supplier of goods को दिया गया था, और ये section 23 के तहथ, आपके notes में 23 के under में होगा, कि मैं जो कह रहाओ, द्यांस सुनेगा, section 23 के तहथ, ये notification का power लिया गया था, और हमने ये notification पुराने amendments में, ये तुमारे regular book में, हमने section 23 के under में पड़ा, जहां कुछ condition पे supplier of goods को ये 40 लाग की limit available थी, लेकिन क्या था, बहुत से लोगों का ये कहना था, जिसके repetition भी file हुए था, कि ये 23 के तहथ, ये power सही नहीं है, और के threshold की power सही नहीं है, ये power 22 के अंडर ही होनी चीए, तो at last, और के उस notification को यहां पे, validity देने के लिए, पहले भी valid था, लेकिन अब, clearly उसको section 22 के था, प्रोविजो आड करके validity दे दी गई, मतलब, अब ये notification 23 का नहीं, 22 का कहा जाएगा, अब ये notification को validity कैसे दी, तो ये notification को उन्होंने validity वेटा ये प्रोविजो आड करके दी, और ये प्रोविजो में कह दिया गया, कि recommendation of council कर, central government कुछ cases में, specially supply of goods, underline करना, specially supply of goods के case में, 20 लाग का limit, 40 लाग कर सकती है, और यहां पे, उसके conditions, restrictions specify कर सकती है, तो अब, अब, जिनन पावर आगे section 22 में, और 20 लाग का limit, 40 लाग करने का, जिसके तहत, अब ये notification यहां पे, जो पहले 23 में था, आज वो notification continue रहेगा, पर अब ये notification मेरे हिसाब से, इस प्रोविजो के तहत माना जाएगा, और 22 के अंदर माना जाएगा I hope you understood, मैं ये notification पढ़ लेता और फिर हम explanation पर आएगे, ये notification एक बार फिर से, याद करो जो मैंने आपको पढ़ाया था, और वो कौन सा, तो government on recommendation of council by notification specify the category of any person who engage in exclusively supply of goods, ये exclusively supply of goods मतलब क्या, मतलब 40 लाग का जो threshold है, वो service provider को नहीं मिलेगा, I repeat, 40 लाग का जो threshold है, वो service provider को नहीं मिलेगा, अगर आप goods plus service दोनों के supplier हो, I repeat, आप goods plus service दोनों के supplier हो, तो भी ये 40 लाग का threshold नहीं मिलेगा, आपको स्रिफ 20 लाग का threshold दिया जाएगा, I repeat, 20 लाग का ही threshold दिया जाएगा, याने इसकी पहली शर्त क्या है, इसकी पहली शर्त है कि जिसको अगर ये 40 लाग का threshold देन है तो वो जो है यहां पर okay only supplier of goods होना चाहिए फिर goods कोई भी हो पर only supplier of goods होना चाहिए फिर उसके exceptions बाद में दिये और यहां पर क्या दिया whose aggregate turn on percent financially does not exist 40 lakhs okay तो वो यह threshold दे सकता है except okay तो यह proviso की ऐसा arrow कर दे ना proviso के अंडर में वो दिया गया है except a person required to take a compulsory registration under section 24 हां लेकिन चालिसला का थ्रेशल उन लोगों का अप्लाइन होगा जिनको compulsory registration है यह person engaged in making following supply जैसा ice cream and other edible ice containing cocoa or not, पान masala and all goods अब धान में रखना है यहां ariated water नहीं है ariated water not covered in this entry in this notification in this notification ठीक है ariated water यहां cover नहीं किया मतलब क्या ariated water अगर आप supply करते हो तो 40 लाग का threshold मिल सकता है हां अगर आप composition ले भी देखोगे तो यह list है यह exceptional list है जो case में composition ले भी नहीं मिलती है पर यह ariated water specially add किया गया वो notification में पर यह ariated water नहीं किया गया मतलब क्या मतलब अगर आप ice cream या edible ice के supplier हो या पिर pan masala के supplier हो या tobacco और manufacture tobacco substitute के supplier हो तो वो situation में आपको यह 40 लाग का threshold नहीं है अब यह 40 लाग का threshold नहीं है मतलब क्या मतलब 20 lakhs threshold available है यह बत समझना कि यह threshold ही नहीं है 20 lakhs threshold is available आपको लिखना है तो लिख सकते नीचे अरो करके कि यह notified goods के case में यह notified goods के case में 20 lakhs threshold is available लिख दो नहीं है नोट इन इस, in case of this notified goods in case of this notified goods in case of this notified goods 20 lakhs threshold is available 20 lakhs threshold is available but not eligible for 40 lakhs threshold but not eligible for 40 lakhs threshold eligible for 40 lakhs threshold except aerated water aerated water को मिलेगा except aerated water I hope this point आपके समझ में आ गया होगा 40 lakhs का जो special benefit यह उनको नहीं मिलेगा उसके बाद में बिटा यहाँ परसन इंगेजीन मेकिंग इंट्रास्टेट सप्लाईज इंदस्टेच आप अरुनाचल प्रदेश, मनीपूर, मेगालिया, मिजुरम, नेगलन, पॉड़िचरी, सिक्किम, तिलंगाना, तिपुरा और उतराखन यह स्टेट ने अभी तक 40 लाग का लिमिट एकसेप्ट नहीं किया है यह अमेंडमेंट्स मैं 30 अप्रिल 2020 तक की बता रहा हूँ उसके बाद में अभी-भी कुछ गवर्मेंट ने क्लारिफिकेशन दी है वो आपके नॉवेंबर एक्जाम को अप्ली के बल नहीं है लेकिन 30 अप्रिल 2020 तक जहां तक देखा जायते इन स्टेट्स ने यह 40 लाग का लिमिट एकसेप्ट नहीं किया मतलब इन स्टेट में जो थ्रेशोल्ड है वो 20 लाख ही मिलेगा इसमें कुछ special category of state भी है तो इसमें कुछ नॉर्मल स्टेट भी है तेलंगाना तेलंगाना यह नॉर्मल स्टेट है जो स्टेट ने यह जो है कि 20 लाख का लिमिट ही एकसेप्ट किया है 40 लाख अभी तक एकसेप्ट नहीं किया है और लास्ट परसन एकसाइजिंग ऑप्शन अंडर दे प्रोविजिन आप स्ट्शन 25 थी यह वोलंटरी रजिस्टेशन और जो वोलंटरी रजिस्टेशन लेता चाहता है फिर उसको 40 लाख का थ्रेशोल का सवाल ही नहीं आया दोस्तों तो जहां तक देखा जाए यहां पर अगर हम देखें तो एक बार फिर से नॉर्मल स्टेट में 20 लाख, स्पेशल केटेगरी अप स्टेट में 10 लाख, लेकिन कुछ स्पेशल केटेगरी अप स्टेट में 20 लाख, चाह स्टेट में 10 लाख और 40 लाख का लिविट only for the supplier of goods, और supply of goods में कुछ स्टेट को वह applicable नहीं होगी, तो सर यह लाख करना पड़ेगा क्या, मैं अभी एक चार्ट बना के दूगा, एक दो बार रीड कर ले ना, एक दो बार रीड कर ले ना, एक दो बार रीड कर ले ना, और यहां पर नौटिफाइड गूट के केस में 20 लाख का अवेलेबल है, 40 लाख का नहीं, पर अरिएटेड वाटर को यहां 40 लाख का थ्रेशोल अवेलेबल रहेगा, I hope आप अच्छे से समझ चुके होगे, तो चलिए, अब एक चार्ट बना के देता हूं, पहले एक चार्ट बना के दे अगर आपको इन्ट बना के अचार्ट बना के लिए अगरा आपको इन्ट बादर गूट से से सुञट घाएगा तो उतwen के दे Watch में 50 लाएगे goods माना जाएगा, supply of service माना जाएगा तो उसे supply of service माना जाएगा goods ने बेटा, supply of service माना जाएगा और indirectly वो यह कह रहा है कि for calculation of aggregate turn-off that is, आपको लिखना हो था, for calculation of aggregate turn-off okay, aggregate turn-off includes exam supply includes exam supply exam supply that is includes such interest that is includes such interest or discount discount चलो, दो मिर्ट में बरता देता हूँ इस पर अच्छा का सा discussion अपना है इंट्रेस और डिसकाउंट on loan advances or deposit यह exempt है, पर composition लेवी के लिए अभी amendment हो चुकी जो lecture आप देख चुके यह exclude होगा for calculation of turn-off, aggregate turn-off लेकिन थ्रेशोल के लिए यह add किया जाएगा, next page पर बिटा एक प्रॉब्लम लिया है मैंने और यह प्रॉब्लम बहुत इच्छा एग्जाम के हिसाब से okay, measures example, अगर मैं यहां consider करूँ okay, so measures ABC Private Limited, manufacture having place of business in the state of Maharashtra supply of goods and services with 17 lakhs उनका supply of goods and services 17 lakhs है, okay interest on saving account 3.5 lakhs है, अब 17 plus 3.5 मतलब कितना हो जाएगा 20.5 अगर हम 20 lakhs के लिमिट लेंगे, क्योंकि वो दोनों में इन्वाल्ड एक गूड्स प्लस सर्विस, तो अगर हम 20 lakhs के लिमिट लेंगे, तो वैसे तो आग्रिगेट टनों अख्रॉस है, क्योंकि interest 3.5 और 17 lakhs, तो 20.5 तो क्या उसे registration लेना पड़ेगा, मेरे इसाब से नहीं, उसे registration लेने की जरुवत नहीं है, sorry, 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 मेरे इसाब से इसको registration लेना पड़ेगा, क्यों, क्योंकि threshold calculate करने के लिए, I repeat, threshold calculate करने के लिए, yes, threshold calculate करने के लिए, हम ये interest add करेंगे, तो ऐसे situation में बिटा, okay, देखो, 17 lakh, ये पूरा, मैंने, step by step explain किया है, तो 17 lakh और 3.5 lakhs, okay, there, 20.5 lakhs, तो से registration लेना पड़ेगा, क्योंनो वो interest exempt है, अभी अभी हमने explanation लेखा, और वो interest हमें add करना पड़ेगा, पर second case उनने क्या का, what would be your answer in case supply of goods is 148 lakhs, and, uh, lakhs, comma, is message ABC private limited is eligible for composition scheme, लेकिन अगर यही बाद हम composition scheme की करे, ओके, I repeat, threshold की नहीं, composition scheme की करे, और उसका supply of goods 148 है, और interest 3.5 है, I repeat, interest 3.5 है, और goods का 1.48 lakhs है, तो total 150 lakhs के उपर जा रहा है, लेकिन आपको याद होगा, तो for calculation of aggregate turn or return or interest rate, composition levy होगी, तो हम consider नहीं करेगे, तो composition levy में वो consider नहीं होगा, मतलब वो composition levy के लिए वो eligible रहेगा, तो यह हमने discussion किया, तो बस इतना ही आपको ख्याल रखना है, यह explanation के base पे, क्या ख्याल रखना है वेटा, कि composition levy के लिए exclude होगा, पर आपका threshold calculate करने के लिए, registration decide करने के लिए, यह जो interest है वो include किया जाएगा, ठीक है, तो चलो, अब मैं एक chart बना के देता हो आपको, जो chart यहाँ पे आपको help करेगा, यह मैंने half page blank रखा है, यह chart आप यहाँ draw कर सकते हो, तो देखो यह chart क्या है बेटा, regular class में मैंने यह chart दिया था, okay, if threshold for registration in different cases, मैं तोड़ा समझा देता हो, और फिर आप draw कर लेना, supplier engaged in exclusively supply of goods, sorry, exclusively supply of service, या supply of goods plus service, तो अगर supplier, exclusive supply of goods में नहीं है, वो service दे रहा है, या goods plus service देता है, तो chart state में, threshold रहेगा 10 lakh, और in case of other state, including remaining special category of state, 20 lakh, कोई doubt इसमें, 4 state में 10 lakh, और बाकी सब state में, including जो बाकी remaining special category of state है, उसमें 20 lakh, लेकिन अगर supplier good supply कर रहा है, धायन से देखना, अगर supplier good supply कर रहा है तो अब थोड़ा समझाना, special category of state होगा, come on, special category of state होगा, तो chart state में 10 lakh की limit है, 20 lakh भी और 40 lakh भी नहीं, क्योंकि यह 4 state अगर देखोगे, तो यह 4 state में आप देख रहे होगे, तो यह 4 state, Manipur, Mizoram, Tripura, Nagaland, इनको 40 lakh की limit applicable नहीं है, नोटिविकेशन आप देख सकते हो, तो ऐसे situation में 10 lakh ही limit रहेगी, अब देहन से देखना, अब देहन से देखना, अब अगर देखोगे, तो अरुनाचल प्रदेश, मेगालया, सिक्कीम, उतराखन, इन्होंने 40 lakh accept नहीं किया, इसलिए 20 lakh, लेकिन जमुएन कश्मिर, आसाम, हिमाचल प्रदेश, यह 40 lakh applicable हो जाएगा, यहने, special category of state में, 4 state तो 10 lakh, other special category of state में, यह state में 20 lakh, क्योंकि इन्होंने 40 lakh accept नहीं किया, और जमुएन कश्मिर, आसाम, हिमाचल प्रदेश, और कि यह 40 lakh accept हो गया, बाकि other than special category of state ले, तो all state के लिए 40 lakh, लेकिन 2 ऐसे normal state, पुद्डू चरी और तेलंगाना, I repeat, 2 ऐसे normal state, पुद्डू चरी और तेलंगाना, जा लिमिट 20 lakh की होगी, क्योंकि इन्होंने 40 lakh accept नहीं किया, तो चलो, आप फटावट जो है, यह चार्ट ड्रॉ कर लो यहाँ पर, मैं आपको special time देता हूँ, यह चार्ट बेटा, ड्रॉ कर लो आप, ठीक है, फटावट रॉ कर लो, sorry, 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 अब रॉ कर लो फटावट, किसी को अगर time नहीं मिला, तो pause करके draw कर लेना, ठीक है, क्योंकि मैं यह YouTube पे है, तो आप pause कर सकते हो, इसको draw कर सकते हूँ, इसलिए कोई ज़्यादा special time में देने वाला नहीं हूँ, कर दो प्रके अगर रॉल इसने दो है, ऑला कर टितर सकते हैं अगर रॉल कर चाहर हूँ, एस ऐसे दो कर लॉझरımızı आがई यह, हो चाहर है, नहीं कर दो जपको पक utilized यह कोईज कर दो तो आता हैं झाला कर वाला, तो पको सकते हैं झार आप Natomiast, अजय को अजय को चलिए आगे हम देखते हैं यहाँ पर अधार ऑथिंटिकेशन मेंडिटरी फ़र न्यू रिजिस्टरंट फ़र ग्रांट और रिजस्टरेशन यह एक प्रोसेजर्ल अमेंड्मेंड्मेंट हुई है और गौर्वर्मेंड ने यहाँ पर आदर authentication mandatory किये गया है मतलब किसी को भी registration लेना है या जो already registered है कुछ notified person तो उनको अपना KYC आदर authentication complete करना पड़ेगा और अब तो नया registration जो है बेटा नया registration जब तक आप यहां पे अपना आदर authentication या फिर other KYC authentication complete नहीं करते हो तब तक नया GST registration आपको नहीं मिलेगा तो object of the amendments तो मैंने ज़स दिया है read कर लेता हूं वो देखो क्या कहते है देर इस a simplified registration procedure under GST however, in an endeavor to curb check or flap by night operator and to increase the compliance आदर EKYC based registration has been introduced under the GST law यहां यहां पे fake registration पे control करने के लिए यहां जहां तक है to curb or check the compliance procedure compliance procedure को कम करने के लिए government ने EKYC registration लाया और आपका KYC के लिए जो main document रखा वो आपका आधार रखा गया with effect from 1 4 2020, Aadhar authentication has been made has mandatory for new applicants whether an individual applicants or other than individual or in order to eligible for grant of registration, subsequently existing registrant will also be required to undergo Aadhar authentication, otherwise their registration shall be deemed to be invalid मतलब क्या अभी 14 2020 के बाद जो भी नया application लेगे GST में यहां पे तो 14 2000 के बाद अब उनको अपना आधार यह EKYC complete तो करना mandatory है और जो existing registrant है मतलब जो already registered person है इनको जो है इनको भी अपना EKYC complete करना पड़ेगा पर अभी उनको date नहीं दी है एक April 2020 यह जो date दी कही है यह उनके लिए जो new registration के लिए apply करेगे लेकिन जो existing registrant है और के उनको भी EKYC complete करना पड़ेगा पर उसकी date future में आएगी दोस्तों तो section 25 में subsection 6A to 6D उन्होंने add किया है यहाँ में तो subsection 6A to 6D यहाँ में पढ़ना है इसके साथ साथ कुछ rules भी उन्होंने amend किये है तो दोस्तों यह भी rules हमें देखना है कि कौन कौन सिल rules इस section को दहन में रखते हुए उन्होंने amend किये गए इसके अपर अगर question आया तो 2 mark का question आ सकता है मैं ज्यादा important तो नहीं करोगा पर एक start देना चाहोगा पढ़के जाना other authentications related एक अधा theoretical question आ सकता है देखो अब थोड़ा आप ध्यान दोगे तो पहला लिखा है every register person अब यहाँ every register person का मतलब क्या कह रहे है वो यहाँ पर every register person मतलब जो already registered है उनको भी यह authentication procedure से जाना पढ़ेगा और authentication procedure जो है तो possession of other number और के proof of possession of other number देना पढ़ेगा आगे कहा है उनने अगर आपके पास अधार number नहीं है प्रोवीजो तो आपके लिए special अलग से procedure prescribe किया जाएगा हाँ लेकिन उनको कौन से form में authentication complete करना है कितने time में करना है यह prescribe किया जाएगा और मैं आपको फिर से एक बार कह दूँ कि अभी 1 April 2020 से जो उन्होंने authentication compulsory किया वो authentication से उनको वो ही person को compulsory किया जो first time registration के लिए apply कर रहे है उन्होंने section तो लेके आगे section क्या कि existing register person जो है और जो already registered person है उनको भी कि EKYC complete करना पड़ेगा अपना आधार का details देनी पड़ेगी पर वो date कब होगी वो आगे prescribe करेंगे अभी date effective नहीं हुई है पर provisions आप पढ़ लीजेगा आपको definitely help होगा प्रोविजो क्या कहता है provided that if other number is not assigned to registered person अब ऐसी case आ सकती है कि आदार आपको assigned नहीं किया गया है जैसे अभी आदार सिप individual को मिलता है अब कुछ case में हो सकता है कि individual ने आदार नहीं लिया गया क्योंगी company है या partnership हम है इनको तो आदार है नहीं तो provided that if other number is not assigned to a register person such person shall be offered alternate or viable means of identification in such a manner as government on recommendation of council में prescribed मतलब फिर ऐसे लोगों को alternate viable means of identification procedure बताई जाएगी कि चलो तुमारे पास आदार नहीं है तो फिर आपको किस तरह से ये चेक किया जाएगा कि आप fraud person नहीं हो और कि आप यहाँ पर just आपने dummy premises register नहीं किया है ये कैसे check किया जाएगा तो उसकी viable method दी जाएगी अभी rule में आपको बताऊगा उसकी viable method अभी तो physical examination ही है मतलब अगर आपका आधार नहीं है आपके पास तो officer जो है physical examination करेगा और physical examination के बाद ही आपको registration देगा ठीक है आगे मैं आपको बताऊगा second provision provided further that in case of failure to undergo authentication or furnish the proof of possession of अधार number or furnish alternate or viable means of identification registration allotted to such person shall deem to be invalid and other provision of this act shall apply if such person does not have registration मतलब आपका आप आधार authentication complete नहीं कर पा है तो या कोई alternative viable method जो government ने prescribe किया गया for checking your authentication वो भी आप complete नहीं कर पा है तो वो situation में आपको दिया गया registration जो है invalid माना जाएगा और आपके उपर उसी तरह से पूरी action ली जाएगी जिस तरह से एक non-register person पे ली जाती है under this act ठीक है नव 6b on and from the date of notification every individual shall in order to eligible for grant of registration ये तो data when for 2020 आपको लिखना है तो और यहां लिखा every individual याने 6b में वो अभी individual की बात करते हैं every individual shall in order to eligible for grant of registration undergo authentication or furnish the proof of position of other number in such a manner and on recommendation of council specifier in the state notification तो यहां पे 6a और 6b में क्या फर्रक है पहला difference 6a और 6b में यह है कि 6a में आप already registered हो और आपको आपका EKYC complete करना पड़ेगा आदार authentication complete करना पड़ेगा और 6b में आप registered नहीं हो आप individual हो और individual पहली बार registration के लिए जा रहे हो तो अब आपको जिस दिन government date prescribe करेगी तो अभी government ने जो है नए registration एक चार 2020 से prescribe किया है और आपको without authentication या आदार authentication आपको यह और GST में registration नहीं मिले गए प्रोवीजों देखो यह उसको assign नहीं किया गया उस individual को तो government time to time alternative viable identification procedure प्रिस्टाइब करेगी अभी तक तो इसके उपर notification नहीं आया है पर रूस में कहा है कि फिर आपको physical examination ही होगा दुसरा भी alternate or viable method नहीं दिया है the central government on recommendation of council hereby आगे मैं पढ़ता हूँ hereby notifies that the date coming into the force of this notification as the date from which individual shall undergo authentication of other number as specified in rule 8 of cgst rule 2017 okay तो rule 8 मिस की date notify किया जाएगा in order to eligible for registration और वो date अगर आपको चाहे knowledge कि लिए तो 1-4-2020 provided that if other number is not assigned to said individual he shall be offer alternate and viable method of identification under rule 9 specified rule 9 of the state rule ये rules हमा आगे देखेंगे पढ़ेंगे इसको चलो ये 6A 6B हो गया now 6C on and from the date of notification every person other than individual अब ये 6B or 6C मे क्या difference है 6B जो है वो individual के लिए specially or 6C जो है वो every person other than individual के लिए है shall in order to eligible for grant of registration undergo authentication or furnish proof of possession of other number of अब देखो अगर क्योंकि अभी आदार जो मिल रहा है वो तो स्रीब individual को मिल रहा है अब आप company हो समझे लो partnership firm है trust है और आप GST में registration करवा रहे हो तो अगर आप GST में registration करवा रहे हो तो आपको तो आदार नंबर company के नाम का नहीं होगा partnership firm के नाम का नहीं होगा तो वो situation में किसका अधर authentication check किया जाएगा तो करता managing director whole time director यह such number of partners okay यह partners का authentication check किया जाएगा member of managing committee of association अगर AOP होगा तो board of trustees authorized representative or authorized signatories and other class of person in a manner as maybe government notify on the recommendation of council मतलब एक चार 2020 के बाद अगर other than individual एक चार 2020 के बाद other than individual जो है यह authentication procedure के लिए जा रहा है तो वो situation में वो individual जो है sorry वो company जो है यह वो partnership firm जो है वो भी अपना EKYC complete करेगा यह authentication procedure complete करेगी लेकिन अब यह authentication procedure किसके document किसके आधार पर होगा तो करता managing director whole time director में के partners या members या trustees या authorized represented your signatories और के उनके authentication चेक किये जाएगे या ऐसा कोई class of person जो time to time जो है government notify करेगी और उनको अगर assign नहीं किया हो गया अधार तो alternative method या viable means of identification procedure यह government time to time prescribe करेगा here central government notify that from which the authorized signatory of all types you are managing the authorized partners of partnership firm and karta of a chief shall undergo authentication of possession of other numbers specified in the rule eight of cgst 2017 in order to eligible for registration under gst मतलब कौन सी date से आप करता कहे या फिर authorized signatories कहे या partners कहे तो कौन सी date से या अपना ekyc complete करेंगे यह government time to time prescribe करेगी और यह date जो है अभी 1-4-2020 है for new registration आई यह next page पे provided that if other number is not assigned to the said person they shall be offered alternate and viable means of identification in the manner specified in rule 9 of the said rule rule 8 or 9 हम निची देखेंगे next 6D जो है फ्रहा important है फ्रहा इसको समझने की कोशिश करना provision of subsection 6A, 6B, 6C shall not apply to such person or class of person or any state any state or union territory or part thereof as government may on recommendation of council specify by notification लेकिन उपर जहां हमने आदार authentication compulsory किया है यह EKYC compulsory किया है तो यह कौन-कौन से cases में applicable नहीं होगा I repeat यह कौन-कौन से cases में applicable नहीं होगा provision of 6A, 6B, 6C of section 25 तो यह government time to time notify करेगी यह कौन से state में applicable नहीं होगा यह कौन से union territory में यह आदार authentication compulsory नहीं होगा तो यह government time to time notify करेगी और government ने इसके लिए notification दिया है तो यह notification निचे और कि government ने जो दिया है notify किया है notification number की details यह मेंने दिये Central government on recommendation of council hereby notifies that the provision of section 6B and 6C of 6B और 6C मतलब new registration के लिए I repeat 6B and 6C new registration के लिए of CGST Act shall not apply to a person who is not a citizen of India okay very very important यह MCQ question के लिए आ सकता है मतलब क्या जो Indian citizen नहीं है पर India वो India में GST में registration ले रहा है वो सकता है NITP बगरे हों तो वो केस में यहां पर उनको यह provision अप्लाए नहीं होगी और उनको अपना authentication complete नहीं करना पड़ेगा और to a class other than following class of person very very important statement to a class other than following class of person namely मतलब क्या मतलब यह चार लोगों को अपना authentication complete करना पड़ेगा यह चार लोगों के अलावा बाकि अभी फिलाल बाकि लोगों को फिलाल authentication complete procedure complete करने की जरुवत नहीं है तो कौन से चार लोगों को individual authorized signature of all type managing and authorized partners करता नहीं है तो इनको अपना authentication complete करना पड़ेगा मतलब मतलब अगर मैं 6C में आऊ आऊ तो managing director को फिलाल date उन्होंने prescribe नहीं किया है okay section रखा हुआ है फिर से धान सुनना section रखा हुआ है पर फिलाल managing director के लिए उन्होंने exclude किया है इनको अपना authentication complete नहीं करना पड़ेगा whole time director को नहीं करना पड़ेगा member and manager partner को करना पड़ेगा लेकिन okay committee member of managing committee of association board of trustees okay तो इन लोगों को अभी फिलाल other authentication जरूरी नहीं है very very important question for mcq आ सकता है क्या हो जाओगे आप exam में confused हो जाओगे कि क्या managing director या whole time director को अपना other authentication complete करना है क्या तो आपने 6C में तो पड़ा हुआ है को इस section तो बना के रखा हुआ है उन्होंने कि इनको भी करना पड़ेगा other than individual हो लेकिन फिर बाद में 6D में कहा है कि नहीं फिलाल चार लोगों को ही मतलब two such class of person other than the following class of person उत्रियडों मतलब वोट मतलब इस 4 लोगों को ही आपका aadhar authentication complete करना है बाकी को आदharing authentication complete नहीं करना है okay तो अब इस 4 लोगों को ही जो अगर आदharing authentication complete करना है तो किसको किसको नहीं करना है तो जैसे वह आपर कहा कि managing director हो, world time director हो, trustee हो या is committee member हो तो फिलाल उनके जो है authentication complete नहीं होगी दोस्तों तो यह point आप अच्छे से पढ़के जाना कि यह 4 लोगों को ही जरूरी है बाकी लोगों को जरूरी नहीं है ठीक है और आधार नंबर बगरे क्या तो उन्होंने दिया है accordingly rule 8, rule 9 और rule 25 में उन्होंने amendment की तो mostly हमने पढ़ लिया लेकिन rule 8, 9 और rule 25 में उन्होंने जो changes किये section 25, 6A से लेके 6D तक जो amendment आई है उसको ध्यान में रखते हूं उन्होंने date prescribed किया गया है देखो okay provide that procedure for application okay यह procedure for application of registration rule 8 बताता है a new sub rule 4A has been inserted after sub rule 4 it provide that with effect from 1-4-2020 the applicant shall while submitting the application under sub rule 4 undergo authentication आदार authentication of आदार number for grant of registration तो मैं आपको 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 अपको अपको अपहले से बता रहा हूं कि आपकी जो date रहेगी वो date रहेगी 1-4-2020 I repeat 1-4-2020 and second in exercise the power conferred by section 25, 6B and 6C individual authorized signatory of all type managing and authorized partner or partnership firm karta of HUF shall undergo authentication of आदार number as specified in the rule मतला अभी अभी हमने देखा कि शरीव अगर आप individual नहीं हो I repeat आप individual नहीं हो तो आप company हो या partnership firm हो या trust हो etc तो किस में किसका यहाँ पे आदार authentication चेक किया जाएगा अभी हमने देखा लेकिन उसमें भी अभी सिप authorized signatories या partners या करता या करता आप HUF इनको ही compulsory किया है बाकि directors वगरे को compulsory नहीं किया है तो उनको भी 14 2020 से अगर ने registration के लिए apply कर रहो तो compulsory किया गया however if other number is not assigned to the said person they shall be offer alternative and viable means of identification in the manner specified in rule 9 of the said rule ठीक है उसके बाद में rule 9 में उनने दिया है provide that where person other than those notified in 25 6D fails to undergo authentication of आदार number as specified in 84A मतलब क्या 6D में हमने किसको किसको का है क्या आदार number नहीं लेने की जर्वत है जो इंडिया का citizen नहीं है या ये चार category छोड़के मतलब directors वगरे तो ये चार category छोड़के अगर बाकी ने अपना authentication नहीं किया एक चार 2020 के पास specially new application के लिए देन registration shall be granted only after underline only after physical verification of principle place of business in presence of sale person and not later 60 days from the date of application मतलब क्या फिर आपका registration लेट हो गया बेटा क्यों क्यों कि अब क्या होगा क्या आगर आपके पास एक चार 2020 के पास 6B और 6C के तद आपका authentication आपको complete करना है और अगर वो complete अधर authentication आपको complete नहीं हो पाया तो वो situation में rule 9 कहता है कि फिर तो भी दस physical examination ही होगा और जब तक physical examination नहीं होता है तब तक आपको GST registration grant नहीं किया जाएगा और साथ दिन का ताइम उन्होंने दिया है और साइट सरवे यह पर आपका physical examination ही होगा उसके बाद ही आपका जो है registration grant किया जाएगा दीम approval आपको concept applicable नहीं होगा और section 25 में भी यह कहा गया तो physical verification of business premises हाथ section 25 यह कहता है कि सभी case में physical verification ज़रूरी नहीं है लेकिन अगर आपका आदार authentication complete नहीं हुआ तो definitely आपका physical verification किया जाएगा तो इस तरह से registration chapter में यहाँ पर हमने देखा कि आदार से related उन्होंने आदार authentication procedure में लाएगया यह भी detail में कहा गया कि किसको करना है किसको नहीं करना है और physical examination की procedure 25 में दिये ती यह तो आप रिडिकर दिया जाएगा तो यह था यहाँ पर तो section rule 25 भी पढ़ लेता हूं physical verification of business premise in certain cases where proper officer satisfied that the physical verification of place of business of person is required due to failure of other authentication before the grant of registration or due to any other reason मतलब rule 25 open कर देता है कि failure in other authentication या फिर कोई भी reason के वजे से officer को ऐसा लगता है कि आपका physical examination होनाच यह place of business का he may get such verification of place of business in presence of said person done and the verification report along with other documents including photographs shall be uploaded in form REG 30 on common portal within a period of 15 working days from the date of such verification मतलब क्या उसको अपने verification report submit करनी पडेगी पर बेटा यह form वकर याद मत रखना in prescribed form आपने लिखा तो भी चलेगा तो यह था regarding to यहाँ पर आपने देखा registrations related amendments ठेक है तो simple amendments थी registration chapter में ऐसे कोई special amendments नहीं था सो दोस्तों अब हम स्टार्ट करेंगे हमारा नया chapter और वो है exemption from GST इस बार पहली बार ऐसा हुआ है कि कोई नहीं entry exemption में नहीं लाई उन्होंने कोई के वज़े से बहुत सारी चीज़ उन्होंने पोस्पान कर दी ये chapter में एक existing entry थी और वो existing entry को थोड़ा सावना ने change किया बाकि नहीं entries में ऐसा कुछ नहीं है specially for November 20 attempt के लिए है तो दोस्तों छेलिए देखते हैं exemption chapter की amendments एक entry थी service by state government to industrial development corporation ठीक है पहले मैं entry पढ़ लेता हूँ और फिर आपको इसको समझाने की कोशिश करता हूँ या पहले भी थी शायद आपको याद नहीं होगी वैसे exemption chapter की कुछ limited entries ये आपको याद है तो ये मैं समझाने की कोशिश करता हूँ upfront amount called as premium salami cost price development charges or by any other name payable in respect of service by way of granting long term lease 30 years or more of industrial plots or plots for development of intrastructure for financial businesses provided by state government industrial development corporation or undertaking or by any other entity having 50 percent or 20 percent or more ownership of central government state government union treaty to industrial unit. or developer in any industrial or financial business area to a developer to any industrial or financial business area अब क्या होता है कि ये जो industrial जैसे city के बाहर industrial area होता है और ये industrial plots होते हैं जो state government के control में होता है और जिसे हम generally state government industrial corporation और undertaking कहते हैं तो वो factory लगाने के लिए कोई business चलाने के लिए वो plots जो है lease पे देती हैं और long term lease होती है 99 years, 100 years इसके हिसाब से तो वो कहते हैं वो कहते हैं कि अगर state government industrial development corporation या undertaking या कोई भी ऐसी entity जिसमें 50% जिसमें 50% और more पहले जो था 50% और more अब ये 50% को scratch कर दो बेटा वो जो rate है वो निचे चले गया आपको थोड़ा वो scratch करना पड़ेगा तो 50% की जगा अब 20% लाए उनने याने एक तो state industrial development corporation होगा या फिर यहाँ पे I repeat state industrial development corporation होगा या फिर कोई भी ऐसी entity जा 20% और more ownership of central government, state government और union territory और वो अपना plot lease पे दे रिये, किसको lease पे दे रिये, industrial units को या developer in any industrial area और financial business area इनको अगर 30 साल से ज़्यादा lease पे देती है जिसका वो premium ले, या salami ले, या cost price ले, development charges ले, कोई भी नाम हो तो वो lease amount पे GST नहीं लगाया जाएगा तो amendment क्या हुई यहाँ पे, amendment पहले जो 50% था, उसको अब उन्होंने 20% किया याने इसको बढ़ा दिया, तो 20% और more होगा, तो वो exemption के लिए eligible होगी अगर कोई entity होगी तो यहाँ पे, तो 50% के जगा पेटा, उन्होंने 20% किया यह amendment conditions दिये, यह exemptions की, provided that lease plot shall be used for the purpose for which they are allotted, that is for industrial financial activity in an industrial or financial business area, तो यहाँ पे, जो लिस plot दिया गया, वो कोई रहने के लिए यूज नहीं करना चाहिए, आपने, जो purpose के लिए दिया गया, उस purpose के लिए यूज करना चाहिए, मतलब यह industrial या financial activity के लिए, आपने यूज करना चाहिए, वो area में, provided further that state government concerned shall monitor or enforce the above condition as per the order issued by the state government in this regard. Next provided also that in case of violation or subsequent changes of land use due to by any reason whatsoever, the original lacer, original lacey as well as subsequent lacey or buyer or owner shall jointly or severely liable to pay such amount of central tax or state tax, यह आपने, चाहिए, आपने, चाहिए, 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 law is a law state tax as would have been pay-able on upfront amount, charged for long term lease of the plot, but for the exemption contained here in, along with applicable interest and penalty. यहने वो पूरा पैसा आपको देना पड़ेगा अगर आपने उसका use change कर दिया यहने 30 साल के ज़्यादा परहे के लिए आपने lease लिया और कोई भी रिजन के वज़े से अगर आपने use change किया तो आपको पूरा पैसा देना पड़ेगा along with interest and penalty और यह आप हो यह फिर लेसर चेंज हो गया यह कोई अधर पार्टी उसमें इन्वाल होगी तो जोंटली और सेवरी लियापलिटी होगी next last provided also that lease agreement entered into by original lesser with the original lessee or subsequent lessee or sub lessee as well as any subsequent lease or sale agreement for lease or sale of such plot or subsequent lesser or buyer or owner shall incorporate in terms of conditions terms and conditions the fact that central tax was exempted on the long term lease of the plot by the original lesser to original lessee subject to above condition and the parties of the state agreement undertakes and comply with the same conditions आपने मतलब क्या है कि जब जब भी lease shift होगी sub lease होगी तो सब को यह clearly बताना पड़ेगा कि बही original lesser or lessee कि जो condition है उस condition पे GST का exemption मिला हुआ है और वो conditions हमको follow करना है तो यह conditions ऐसी कोई exam के सबसी important नहीं है सिब एक छोटी सी amendment यहाँ पे जो हुई पहले जो state industrial development corporation और other entity थी तो other entity में उन्होंने 50% का criteria रखा था अब 20% का criteria रखा हुआ है और life insurance general insurance में उन्होंने एक insurance scheme और add किया for exemption वो है bangla यहाँ शाष्य भीमा योजना तो यह यह जो add किया गया है तो सीप इतना याद रखना बागी तो आपको general insurance scheme जिसको exemption दिया वो याद नहीं रहेगी तो यह जो नया scheme उन्होंने launch किया है यह आपको यहाँ पे याद रखना है जिसको exemption उन्होंने दिया है तो बेटा इस chapter में exemption chapter में इतनी amendments थी इसके अलावा कोई additional amendments यह चप्टर में नहीं है ठीक है चली next chapter हम start करते है IGST Act अच्छी ख़बर यह है कि IGST Act में इस बार कोई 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 कुछ भी amendments नहीं है बस एक छोटी से entry add किया है बाकि कुछ भी amendments नहीं है I repeat कुछ भी amendments नहीं है IGST Act में ठीक है तो यह चोटी से entry फटाफट पढ़ लेते हैं और फिर आगे की amendments देख लेते हैं कि IGST Act में यह amendment कहती क्या है ठीक है IGST Act section 13.13 पहले मैं आपको section 13.13 पढ़ा देता हूँ वैसे मे की amendments पर हमने section 13.13 बहुत अच्छे से पढ़ा था जिसमें research and development activity और pharmaceutical sector वो एड किया गया था तो उसको ही थोड़ा में अच्छे से यहां पर बता राचा होगा और regular class में तो मैंने आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया हुआ है ठीक है चली तो यह section 13.13 कहता क्या है दियान से देखिएगा ठीक है फिर से एक बार in order to prevent double taxation मतलब कही दो बार tax नहीं लगना चिए और non-taxation of supply of service या फिर कोई service ऐसा ना हो जाए कि tax ना लगे और uniform application of rules the government shall have power to notify any description of service or circumstances in which place of supply shall be the place of effective use or enjoyment of service थोड़ा ये section को जहन से बढ़ना भाई कही पे ऐसा ना हो जाए कि double taxation हो जाए पहले तो मैं section 13 का background बता देता हूँ section 13 का अब लगता है supply of service के case में POS fix किया जाता है और section 13 में supply of service के case में जब POS fix किया जाता है बेटा तो कोई एक party taxable territory में और एक party taxable territory के बाहर है और कि तब section 13 अपलाई किया जाता है तो अब section 13 13 में क्या लिखा है double taxation ना हो जाए मतलब क्या इन्या में भी tax लग जाए और बाहर भी tax लग जाए ऐसा नहीं होना जाए या फिर कोई ऐसी service ऐसा ना हो जाए कि टैक्स के बाहर ही हो जाए ना इन्या में लगा ना बाहर लगा यह देखो एकदम उल्टा ही है यह section 13 13 आपको यह भी prevent करता है कि double taxation ना हो जाए तो यह भी prevent करता है कि कोई service बिना tax का ना रह जाए या फिर uniform application approves तो यह तीन purposes इन्होंने दिये है तो government यहाँ पे कोई service related POS जो है time to time उसकी effective use और enjoyment पे उसका POS separately fix कर सकती है May attempt के लिए यहाँ पे बहुत अच्छे से मैं ने explain किया है जिसको बहुत detail में जाके देखना है वो May attempt में के amendments देख सकता है वैसे मैं summary revision लूग आई हमारा discussion होने के बाद कि यह amendments कवर होने के बाद तो अब देखो बेटा उन्होंने research and development relating to pharmaceutical sector और वो एक बहुत बढ़ा list दिया था कौन कौन से अरिया में research और development करोगे तो place of supply ऐसे fix होगा तो उन्होंने दिया था location of recipient of service subject to fulfillment of condition देखो वो क्या था था थोड़ा मैं आपको बता देता हूँ research and development service specially pharmaceutical sector के और अलग-अलग research and development की उन्होंने list दी थी जो मैंने आपको last time दिया था आपके regular book में भी covered है जिसमें क्या होता था कि बढ़ा export service के अगर benefit लेना है तो आपका place of supply जो है इंडिया के बाहर fix होना चीए अब research and development service जो है okay यह कोई आपको product दे रहा है और वो product पे आप research and development कर रहे हो तो क्या problem होता था problem उसमें यह होता था कि कोई foreign company कोई drugs भेज रही है pharmaceutical कोई item भेज रही है जिसका research and development इंडिया में हो रहा है तो यह जो है section 13 3 के हिसाब से okay यह service performance based service में जाता था मतलब कोई अपना goods दे रहा है जिसके आप research कर रहे हो physically goods दे रहे हो और जिसके आप research कर रहे हो और वो research इंडिया में होता था अब वो research इंडिया में होता है तो गरबड़ी हो जाती तो theirateur इंस चुनना गरबड़ी हो जाती थी कि उसका place of supply section 13 benefits नहीं मिलते थे, क्यों export service के benefits नहीं मिलते थे, क्योंकि export service की एक condition है, कि आपका place of supply बाहर fix होना चाहिए, अब देखो supplier इंडिया में है, recipient outside इंडिया है, पैसा भी convertible phone exchange में आ रहा है, लेकिन एक condition fulfill नहीं हो रही है, और वो condition थी, कि आपका place of supply बाहर fix होना चाहिए, अब ये research and development in specially pharmaceutical sector जो है, तो यहाँ place of supply इंडिया में fix हो रहा था इसके वज़े से, इंडियन pharmaceutical sector जो specially research में involved है, और well known है पुरे world में, वो industry affect हो रही थी, जबकि बहुत पैसा वो convertible foreign exchange में ला रही थी तो वो case में, section 13-13 में, यहाँ पे इस बात को द्हान में रखते हुए, उन्होंने उसका place of supply, location of recipient के service बेस पे shift किर दिया, मतलब कहाँ perform हो रही उसके base में नहीं uniformity in rules में लाने के लिए यहाँ पे location of recipient मतलब location of recipient इंडिया के बाहर है, तो कोई problem नहीं, आपका place of supply इंडिया के बाहर माना जाएगा और performance based नहीं माना जाएगा तो यहाँ condition भी डाली है और condition में clearly कहा कि भई supplier इंडिया का होना चाहिए और recipient इंडिया के बाहर का होना चाहिए, non taxable territory पे होना चाहिए और export of services में उसका जो है, ओके जो place of supply है, export of services के case में, जो तिसरी condition छोड़के बाकी सब condition उसने fulfill करनी चाहिए, अब export of service में तिसरी condition क्या है, कि place of supply है, उसका place of supply 13,3 लगा दू तो place of performance के base पे हो जाएगा, तो वो छोड़ दो place of performance नहीं, location of recipient के base पे fix किया जाएगा और बाकी उसने सभी export of service के condition fulfill करनी चाहिए, तो यह तो पुराना था, अब उसमें एक नया add हुआ, और एक नई service notify की government है, जिसका place of supply, location of recipient के base पे होगा, वो है repairs and maintenance of aircraft, तो supply of maintenance and repairs और overall services in relation to aircraft, aircraft engine and other aircraft components or parts supplied to a person for use in the course of furtherance of business अब देको कैसा है यहाँ पे बहुत सी foreign airlines foreign airlines थी, तो उनके aircraft का, यह engine का repairs and maintenance इंडिया में खराब हुआ, उसका repairs and maintenance इंडिया में होदा था, अब देको supplier company इंडिया की है, recipient foreign airline company है, और repairs and maintenance इंडिया में हो रहा है, तो क्या हो जा तब, again place of performance के base पे section 13-3 लग रहा था, वो situation में, उसका place of supply इंडिया में फिक्स हो रहा था, लेकिन government ने फिरी से धान देना repairs and maintenance of aircraft related location of recipient of service, इसके base पे उन्हों ने POS fix किया है, दोस्तों तो I hope उन्होंने एक चीज जो यहाँ add किया, IGST Act में, यह आपको clearly समझ में आई होगी, pharmaceutical sector तो पहले और repairs and maintenance of an aircraft जो अभी add किया गया है, इसके ओपर MCQ question आपको पूछा जा सकता है, तो बेटा, IGST Act में बस इतनों सी amendment है वो भी 13.13 में एक service notify किया है, बाग की IGST Act में कोई amendment ने इस बार तो आप खुश रहो यार, कोई जादा amendments उन्होंने add नहीं किया, तो इस तरह से हमने IGST Act complete किया दोस्तों, यहाँ पर तो दोस्तों, return again छोटी सी amendment कोई खास नहीं है, एक छोटी सी amendment है, तो return chapter में एक छोटी सी amendment क्या हुई है यह देख लेते हैं और एक clarification दिया है वो भी हम यहाँ पर देख लेते हैं चलिए return यह chapter में annual return, जैसे आप सब को पता ही है annual return, यह आप लें monthly या quarterly return जो जाएगे वो तो ठीक है, monthly quarterly जाएगे आपको साथ साथ में section 44 में annual return देना पड़ेगा every register person other than ISD या TDS, TCS इनको annual return नहीं है पर annual statement है और इसके लिए अलग section है, casual taxable person, NRTP, इनको भी annual return नहीं है, लेकिन बाकी सब को monthly quarterly के साथ साथ annual return देना पड़ेगा जो इसकी date है 31st December of the following year on the financial year, मतलब यह financial year का आपको annual return अगले साल के 31st December तक दे देना पड़ेगा example की तोर पे 1 April 2020 से लेके तो 31st March 2021 तक का आपको annual return 31st December 2021 तक दे देना पड़ेगा और की इसके उपर हमने बहुत का सा discussion किया, आपको बहुत से बार annual return की date हमने time limit for availing ITC, debit note, credit note में हमने discussion किया था इसमें उन्होंने एक provisal आया, जो provisal में पढ़ लेता हो, क्या provisal है देखिएगा provided that commissioner may on recommendation of council or for reason to be recorded in writing by notification, extend the time limit of furnishing annual return for such class of register person as may be specified, जैसे पहले हमने TDS, TCS में भी देखा की जो annual आपको return देना पड़ता है जो section 44 कहानी 52 के तहत ही आपको return देना पड़ता है, तो जैसे commissioner को यह power दे गए थी, कि वो time to time यह annual return की date extend कर सके monthly statement की date extend कर सके वैसे section 44 में यहाँ पे, जो भी register person को annual return की, annual return देना है, और government को ऐसा लगता है कि 31st December जो है, within time लोग नहीं दे पाया है, तो government 31st December की date time to time extend कर सकती है, और provided further that extension of time limit notified by commissioner of state tax or the commissioner of union territory tax shall be deemed to be notified by the commissioner, यह फिर अगर कोई state, commissioner of state tax नहीं, यह union territory tax नहीं अगर return की date यहाँ पे extend की, तो वो यहाँ पे, ऐसा माना जाएगा कि central commissioner नहीं भी वो date extend कर दिया है, तो कुछ नहीं extension of annual return की amendment है, बाकिय कोई खास बात नहीं है, यह क्लारिफिकेशन इसमें दिया गया, अगरिफिकेशन रिगार्दिंग optional filing of annual return, तो यह वैसे practice purpose के लिए important है, मैं पढ़ रहा हूं, in terms of section 10 of CGST Act, taxpayer under composition scheme, underline under composition scheme, may, may at their option, file of form in GSTR 9A, for financial year 1718 and 1819 before the due date, after due date of furnishing annual return of 1718 और 1819, common portal shall not permit furnishing of GSTR 9A for the state period, मतलब क्या, 1718 और 1819, यह जिसने भी composition लेवी के लिए opt किया, तो उनका annual return 1718 और 1819 का जो annual return है बेटा, तो वो annual return जो है, मे का मतलब, वो चाहे तो file कर सकते है, due date तक, due date तो है, यह compulsory नहीं है, optional है, चाहे तो जो भी उनकी due date है, 1718 की, 1819 की, notification time to time due date भी extend की गई थी, तो जो भी उनकी due date है, वो file कर सकते है, within that due date, लेकिन due date जाने के बाद, आपका annual return accept नहीं किया जाएगा, 1718 और 1819, जैसे practice में हम कह रहे है, कि भई annual return file कर दो, नहीं, compulsory नहीं भी होगा, तो भी file कर दो, इससे क्या हो जाएगा, इससे आपका data match हो जाएगा, तो आपके against my action नहीं होगी, पर बहुत से लोग annual return नहीं file कर रहे, because of this clarification, कि क्यों file करते है, okay annual return, छोड़ो नो, उनने optional का है, में का है, लेकिन बेटा, क्या होगा, अगर आपने annual return नहीं दिया, ठीक है, उनने optional दिया, और आपने annual return नहीं दिया, okay, तो फिर बात में, अगर कोई आपके financial state में हो, और आपके monthly return में, quarterly return में, difference आता है, तो unnecessary notices आएगी, अब unnecessary notices आएगी, तो फिर चलो जाओ, represent करने जाओ, practice तो हमारा ही बढ़ने वाला है, ठीक है, तो ऐसे case में, मैं इतना कहोगा, मैं तो बहुत strong recommendation देता हूँ, कि आप annual return file करो, okay, तो ज़्यादा अच्छा है, so that आपके अगेस में notice नहीं आएगी, लेकिन government ने option दिया है, ऐसा ने के compulsory किया है, specially ये 2 साल के लिए, 17, 18 और 18 और 19 के लिए, same for के TDS और TCS deductor, okay, इसके पहले हमने provision देखा, तो TDS और TCS deductor, ये 2 साल का उनने optional दिया है, sorry, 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 बुसरा देखा, रूल 81 में, every register person other than ISD or person paying tax under 5152 or casual taxable person or NRTP shall furnish annual return as specified under rule 41 of CGST Act, electronic in GSTR 9, therefore, taxpayer may add their option file GSTR 9 for 17, 18, 18, 19 before due date, after due date of furnishing annual return of the financial year 17, 18, 18, 19, in the common portal shall not permit the furnishing of GSTR 9 of the said period, okay, मैं आपको बता देटा, every register person other than ISD, TDS, TDS, deductor, CTP or NRTP, okay, तो last year में आपने कमेंट मेंट देखिती और ये भी देखिला, कि अगर कोई भी register person है, और other than ISD है, I repeat, other than ISD है, TDS, TCS, deductor है, CTP और NRTP है, CTP, NRTP को वैसे भी annual return नहीं है, okay, तो normal register person नहीं भी, उन्होंने optional दिया है, I repeat, उन्होंने ये notification से option दिया है, लेकिन अगर आप audit में होगे, तो फिर तो आपको देना ही पड़ेगा, option ही नहीं है, audit वालों को तो देना ही पड़ेगा annual return, लेकिन जो audit में नहीं है, GST audit में नहीं है, तो उनको option दिया है, 17, 18 और 18 उन्होंने इसका वो annual return जो है, अब आपका annual return accept नहीं किया जाएगा, अगर आपकी due date निकल गए, और section 73 के notice के बारे में भी उनने कहा, in terms of section 73 of CGST Act, register taxpayer, during the course of reconciliation of his account, notices any short payment of tax, or ineligible availablement of ITC, he may pay through DRC 03, ठीक है, हाँ, मतलब आप अपने account, reconciliate कर रहे हो, होता है, reconciliation हो रहा है, जैसा audit हो रहा है, reconciliation statement बन रहा है, आप समझ लो annual report भी दे रहे हो, और difference समझ में आया है, कि हमने monthly return, the answer बहुत important है, आपने office में भी देखा होगा, monthly quarterly return, और आपका जो annual return जा रहा है, या reconciliation statement बन रहा है, या account reconcile हो रहा है, तो section 73 के तहथ, आप DRC 03 में वो difference पे कर दो, तो आपके against में fraud की action बाद में नहीं होगी, मतलब आपको फिस एक chance दिया गया, कि monthly quarterly return में, अगर कोई गलती हुई, तो डरने की कोई बात नहीं है, जब भी आप annual return या reconciliation करोगे, और वो difference पता चला तो उसमें आप pay कर दो, तो वो case section 73 की मानी जाएगी, और उसे fraud नहीं समझा जाएगा, तो यह अच्छा clarification है, from practical point of view, और कि चांस आपको annual return तक या reconciliation तक भी दिया गया है, उसके बाद में यह इतना important amendment नहीं है, पर पढ़ लेता हो, foreign airline company exempt from furnishing reconciliation statement, अगर आपकी foreign airline company होगी, तो reconciliation statement आपको देने के जरुवत नहीं है, अपरसन वो आर foreign company, which is an airline company covered under the notification, issued under section यहाँ पे 381 subsection 1 of Companies Act 2013, and who has been complied with the rule 4-2 of company's registration of foreign company's rule 2014, as a class of registered person, who shall follow the special procedure as mentioned below. The share person shall not be required to furnish reconciliation statement in GSTR 9C, to CGST rule 2017, section 44-2 of CGST Act, read with rule 83 of CGST rule, provided that statement of receipt and payment for the financial year in respect of his Indian business operation duly authenticated by CA in India or firm of LLP of CA, in India, okay, to be submitted for each GSTN by 30th September of each year succeeding the financial year, मतलब क्या, अगर आपकी foreign airline company है, तो आपको 9C देने की जरुवत नहीं है, पर आपका receptor payment, इंडिया में आपने जितना भी business किया, उसका receptor payment आपको 30 September के पहले देना पड़ेगा, और यह 30 September के पहले जब आपको देना पड़ेगा, तो उस पर authentication जो है, मतलब और कि यहाँ पर उसको certify करना पड़ेगा, by Chartered Accountant यह LLP of CA, इन से certify करना पड़ेगा, तो यह एक benefit दिया है पटा, बस इतने ही amendment इस chapter में थी, बागी कोई special amendment इसमें नहीं थी, इस बार सच में करों तो कोई ज़्यादा amendments नहीं है, और जो भी है वो फाल्तु फाल्तु amendments है, ऐसे कोई major amendments November 20 के लिए नहीं है, चलाओ, हलो दोस्तों, now next topic जो हम देखेंगे, tax invoice, debit note और credit note, ठीक है, तो tax invoice, debit note और credit note में दो छोटी-छोटी amendments होई है, तो यह amendments क्या है, यहाँ पर, specially यह amendments जो है, वो यह invoice से related है, कुछ company को government ने इस बार क्या किया, कि भई आपके manual invoice या आपके software invoice चोड़ दो, अब आपको जो भी अपने customer को invoice देना है, common portal के थुरू देता पड़ेगा, जिसका reference number रहेगा, अभी फिलाल यह small businessman के लिए नहीं है, यह जो provision लए गई है, जिसके turn or large skill में है, हम पड़ेगे, तो उनके लिए यहाँ पर यह composite requirement government ला रही है, जिसके लिए government ने GSTN पर special portal बनाया है, invoice के, तो चलो इसके बारे में बात करता है, तो एक practical point of view important amendment है, पर exam में शायद इसके उपर एक-दो mark का question आ सकता है, तो यहाँ पर यह जो amendments है बेटा कि यहाँ about invoice और एक digital payment facility section 31A में उन्होंने लाई, तो यह दोनों भी amendments हम यहाँ पर देखेंगे, ठीक है, चलो section 31A, facility of digital payment to the recipient, actually यह payment chapters related है, पर जैसे हम आपको याद होगा, तो section 31 जो है, वो invoice का है, तो उस से related ही मैंने यहाँ cover कर लिया है, 31A, यह जो section 31 है, यह payment के बारे में बात करता है, digital payment के बारे में बात करता है, चलो section क्या कहता है, the government may on recommendation of council, prescribe the class of register person, who shall provide, who shall provide, prescribe mode of electronic payment to recipient of supply of goods or services or both made by him and give an option to such recipient to make the payment accordingly in such a manner and subject to such conditions and restriction as may be prescribed, underline, prescribed a class of person, उसके बाद में electronic payment for goods or services और यह recipient pay करेगा accordingly, मतलब क्या, अब government जो है, कुछ category of person notify करेगी, especially इसमें no doubt बड़ी industries आएगी, जिसके recipient जो payment करेंगे, या फिर एक बड़ा amount आएगा, अभी तक इसके related कोई notification नहीं है, जैसे मैं supplier हूँ, आप recipient हो, और मैं आपको goods या service से supply कर रहा हो, तो आप जो मुझे payment करोगे, वो कौन से mode के थ्रू करोगे, वो mode of payment जो है, government prescribe करेगी, मतलब आपने bank account से online transfer कर दिया, या आपने कोई mode से दे दिया, या आपने cash में दे दिया, अब ऐसा नहीं चलेगा, और के government future में, यहाँ पे mode prescribe करेगी, और उसी mode से recipient को payment करना है, दोस्तों, तो दिरे दिरे government जो है, अपना control ले रही है, आपके activity पे, तो अभी तो major transaction पे लेगी, दिरे दिरे gradually, के हर चीज government के control में आने वाली है, तो मोदी जी, जिन्दा बाद, तो दोस्तों, यहाँ पे जाद अक हम देखे, तो section 31A लाया गया GST में, जिसमे government on recommendation of time prescribe करेगी, कि कौन से class of person को यहाँ पे for their supply of goods or services, payment, जो recipient से लेना है, तो किस mode से लेना है, वो government time to time prescribe करेगी, एक बात आ अभी फिलाल इसके अंदर कोई भी notification नहीं है, तो यह एक बात थी, उसके बाद मैं, यहाँ पे, rule में, rule 48 में एक amendment की गई, जो अभी मैंने आपको कहा कि electronic invoice पर, यह invoice पे अब उन्होंने ज्यादा emphasize किया गया है, तो यह क्या कहता है, rule 41, चलो, यह पढ़ते हैं, आप भी मेरे साथ पढ़ाँ, यहाँ पे, invoice shall be prepared in triplicate, and invoice shall be prepared in duplicate, okay, तो यहाँ, यह थोड़ा ध्यान से देखना, कि in triplicate और duplicate, यह provision क्या है, जैसे यह, इसमें, यहाँ पे, कि, जब भी supplier of goods, यह supplier of service, invoice देगा, किसको, customer को, तो, say, rule 48 कहता है, कि supply of goods में triplicate copy जाएगी, और supply of service में duplicate copy, यह by law mandatory है, ठीक है, जिसके serial number of invoice issued relating to tax credit shall be furnished electronically through a common portal in GSTR1, जिसके serial number जो है, okay, आपको GSTR1 में, specially B2C के transaction में, आपको disclose करना पड़ता है, और पूरी आपकी serial number की series भी GSTR1 में, आपको, यहाँ पे, declare करना पड़ता है, now, इसमें, sub rule 4, sub rule 5, और sub rule 6, add किया गया, okay, यह specially invoice related है, मैं read कर लेता ह फोड़ा इसके procedure के बारे में, आपको सम्झा देता हू, the invoice shall be prepared by such class of register person as may be notified by government on recommendation of council by including such particulars contained in GST INV01, after obtaining the invoice reference number, underline invoice reference number, by uploading the information contained therein on common goods and service tax electronic portal in such a manner and subject to such conditions and restriction as may be specified. मतलब, यहाँ पे, कुछ registered class of person, जो government notify करेगा, अब इसका notification आना बाकी है, future में आएगा, तो कुछ notified class of person, जो government notify करेगा, उन class of person को जो invoice prepare करना पड़ेगा, अब उनके normal invoice नहीं चलेगे, उनको यहाँ पे सभी information INV01 में upload करके, common portal पे upload करके, वो invoice का reference number करके, अपना invoice जो है, recipient को generate करना पड़ेगा, in short, अब जो है, कुछ category of person, जो government notify करेगी, तो वो person अब अपने normal invoice नहीं दे सकते है, वो जो भी invoice customer को दोगे, वो उसका invoice reference number generate होगा, और वो invoice number जो है, invoice reference number जो है, invoice reference number जो है, उनको वो common portal से generate करना पड़ेगा, और वो invoice उनको issue करना पड़ेगा, दोस्तों, या इसे transparency आगे, कि कोई dummy invoice है, fake invoice है, दे दिया, सामने वाले ने credit ले लिया, अब ऐसा नहीं है, बड़े transaction case में, या बड़े assessi के case में, जो है बटा, जो government notify करेगी time to time, तो अब, यहाँ पे, अब आपके fake invoice या manual invoice पे काम नहीं चलेगा, यहाँ, अब common portal से आपको invoice generate करना पड़े इसका फाइदा क्या हुआ, इसका फाइदा हो गया कि अब, आपने अगर common portal से invoice generate किये, तो automatic आपका GSTR 1 बन जाएगा, auto update हो जाएगा, और GSTR 1 का data, GSTR 2A के recipient की, इसमें, automatic यहाँ पे update कर दिया जाएगा, तो यह बहुत अच्छा procedure है, specially, जो honest taxpayer है, और union taxpayer है, तो उनके लिए बह से compliance इससे कम हो जाएगे, दोस्तो, दूसरा, every invoice, subrule 5 रेखो, every invoice issued by a person to whom under subrule 4 applies, in any manner, other than the manner specified in the state, subrule shall not be treated as invoice, अब उन्होंने यह condition भी लाई, मतलब क्या, अगर आप subrule 4 में notify किये गया, मतलब आप ऐसे register person है, जो subrule 4 में notify किये गया हो, तो आपको invoice उसी method से देना पड़ेगा, ज method हमने subrule 4 में बताए, इसके अलावा जो भी आपने invoice दिया हो, वो GST purpose के लिए invoice नहीं माना जाएगा, एक बार फिर से, इसके अलावा आपने जो भी invoice दिया हो, GST purpose के लिए उसको invoice नहीं माना जाएगा, आपको invoicing करनी पड़ेगी, और यह method के थुरू आपको invoicing करनी पड कि, provision of subrule 1 and 2 shall not apply to an invoice prepared in a manner specified in subrule 4, मतलब क्या कि यह duplicate or triplicate copy आपको बनाना है, और यह सब कुछ provision है, यह जो है, अब invoice को applicable नहीं, क्योंकि in invoice में triplicate copy or duplicate copy बनाने की जरुबत ही नहीं है, invoice reference number बनेगा, और वही आपकी evay bill को भी attach हो जाएगा, वही recipient को मिल जाएगा, यह जिसके प तो उसको यह triplicate copy यह duplicate copy यह provision अपला है, नहीं होगी बिटा, तो यह था regarding to invoice chapter से related, उसके बाद में manner of issuing invoice, इसकी procedure दिया है, उसके common portal पे कहां का, किस तरह से invoice generate होगे, उसकी, यहाँ पे link भी, आपके हमारे statutory updates में दिये, exam के लिए इसको नहीं पढ़ना है, लेकिन मैं read कर लेता person on recommendation of council, underline notified class of registered person on recommendation of council, by including such particulars contained in INV01, after obtaining IRN invoice reference number, by uploading the information contained therein on common GST portal in prescribed manner and subject to prescribed conditions and restrictions, every invoice issued by said person in any manner other than the manner specified in 484 shall not be treated as an invoice. यह भी हम देख चुके है, कि जो person को notify किया INV01 के लिए, उन्होंने उसके अलावा दूसरा कोई भी invoice उन्होंने नहीं देना चाहिए, यह बात जरूर आप दहान में रखो, कि दूसरा कोई भी invoice नहीं चलेगा दोस्तों, तो जो कहा, वो हीच करना के पड़ेगा, और एक बा that central government by notification on recommendation of council and subject to condition and restriction and mention therein specified that the tax invoice bill of supply shall have QR code, हाँ, अभी यह invoice generate जब होगा, तो no doubt QR code उसके उपर आएगा, और वो QR code से immediately ARN भी यहाँ पे trace हो जाएगा, और वो QR code से आपका invoice भी trace कर लिया जाएगा, और वो QR code से आपका invoice भी trace कर लिया जाएगा, और उन्हेने कुछ वेबसाइट क address दी है, जहाँ आप e-invoice generate कर सकते हो, तो भीटा यह बस इतनी ही थी, तो यह chapter में, एक electronic payment by recipient, recipient कौनसे mode से pay करेगा, तो notified class of person में, यह government जो notify करेगी, उसके लिए procedure लाएगी, और e-invoice concept लाया गया, यह e-invoice concept पढ़के जाना, exam में इसके उपर short note आ सकती है, तो exam purpose के लिए अच से पढ़के आपको जाना है, ठीक है, तो यह अमने देखा, okay topic, tax invoice, debit note and credit note, चलो, next topic, assessment and audit, इसमें ऐसी कोई amendment नहीं, section में कोई amendment नहीं, बस एक clarification आया, standard operating procedure जैसे हम कहते है, तो based judgment assessment के लिए वो clarification हमें देखना है, जैसे इसका थोड़ा में background explain कर देता हो, clarification का, फिर रीड करेंग करेंगे वो clarification को, क्या होता था जैसे आपने GSTR 3B में return नहीं दिया, तो GSTR 3B में return नहीं देने के बाद 15 दिन के अंदर आपको section 46 की notice आ जाती थी, कि आपने return file नहीं किया, तो ठीक है, notice आ रही है, पर अब officer को अगर based judgment assessment करना है, तो फिर से opportunity of being hurt दो, कि आपने return दे नहीं र notice भी चले गई, फिर से opportunity of being hurt दो for based judgment assessment, तो procedure और लिंदी हो रही थी, तो यहां government ने एक symbol standard operating procedure सभी department के लिए prescribe किया, और इसमें days भी prescribe कर दिया, कि इतने दिन में ये message आ जाएगा, ये notice चले जाएगी, उसके बाद में अगर नहीं है, तो based judgment इतने दिन में हो जाएगा, तो ये complete procedure government ने prescribe की, जिसे कहा जाता है standard operating procedure, एक्जाम के इसाब से अगर इसके उपर question आया, तो आ सकता है, 4 से 5 माग का, कम chances है, पर आ सकता है standard operating procedure पर, तो चलो हम देखते है, ये standard operating procedure क्या है, ठीक है, तो मैं ये standard operating procedure read करता हूँ, चली, देखे, अब ये standard operating procedure, यहाँ पर अगर आप clarification दिया गया, और 24th December 2019 को एक clarification आया, what are an appropriate procedure to be followed in case of non-furnishing return under section 39, और section 44 और 45 मतलब annual return हो, या आपका अगर regular return हो, या आपका final return हो, और आपने वो नहीं दिया, तो क्या operating procedure रहेगी, again ये procedure है, इसको आपको एक दो बार read करना है, इसमें समझाने लाया कुछ भी नहीं है, जैसा section 46 of CGST agreed with rule 68 of CGST rules 2017 required issuance of notice informed GSTR 3A to a registered person who failed to furnish return under section 39, 44 और 45 requiring him to furnish such return within 15 days, मतलब क्या, अगर आपके return, मतलब GSTR 3B का हो, या फिर आपका annual return हो, ये return जो है, आपकी within time नहीं गहे, तो 15 दिन में, auto generated produce आपको section 46 में आएगी, return chapter में मैंने ये cover किया हुआ है, अगर आप उसको घ्यान से पढ़ो, now section 62 provide assessment of non-failers of return, आप register person who fails to furnish return under section 39 और 45, even a service of notice under 46, मतलब क्या, section 62 अगर आप पढ़ते हो, specially CA final level पे, I repeat, specially CA final level पे, तो यह section 62 अगर आप पढ़ते हो, section 62 में उन्हें complete procedure दी है, कि अगर आपने return नहीं दिया, तो base judgment हो जाएगा, और base judgment जो है, उसकी complete provision यहाँ पे section 62 में उन्हें explain किया है, clarification देखो क्या है, देखो, no separate notice, very important, no separate notice required to be issued for base judgment, assessment under section 62, and in case of failure to file return, within 15 days of issuance of notice in GSTR 3A, a base judgment assessment in the form AS, ASMT 13, can be issued without any further communication, मतलब क्या, यह CBIC ने clarify कर दिया, I repeat, यह CBIC ने clarify कर दिया, कि अगर हमने section 46 में 15 दिन के अंदर आपको notice दे दी, और आपने उस 15 दिन के अंदर कोई यहाँ पे return file नहीं किया, तो officer आपका base judgment assessment कर देगा, without any further communication, इसके बाद आपको कोई भी further communication नहीं होगा, और आपका base judgment assessment कर दिया जाएगा, और नीचे उन्होंने guideline दिया है, कि किस तरह से base judgment assessment होगा, following guidelines are hereby prescribed to ensure the uniformity in implementation of the provision, system generated message would be sent to all registered person, three days before the due date of filing return, अब यह देको यह standard operating procedure क्या है, return की जो last date है, उसके तीन दिन पहले, सबको SMS चले जाएगे, message चले जाएगे, कि आप अपना return file कर दो, next, once due date of filing GSTR3 passes, a system generated email or message would be sent to all defaulter, that is to all authorized person as well as director, partner or proprietor, अगर due date को आपने GSTR3 भी में, यहाँ पे return file नहीं किया, तो आपको system generated mail भी आजाएगा, और message भी आजाएगा, कि आपने return file नहीं किया है, और authorized person like director, proprietor या partner, इनको भी message चले जाएगा, उसके बाद में, 5 days after due date of furnishing the return, notice in GSTR3, A shall be issued electronically, to all defaulters, asking them to furnish the return within 15 days, और GSTR3B की date के बाद, पांच दिन के अंदर, अब 15 दिन में नहीं, पांच दिन के अंदर, आपको auto generated notice, आजाएगी section 46 के तहथ, form GSTR3A में, आप 15 दिन के अंदर अंदर return file कर दिजिएगा, if the said return not filed within 15 days, the revenue authorities may start to assess the tax liability, on the base judgment, basis taking into account, the all information available gathered, issued order under AMT 13, okay, the revenue authorities would be required to upload, the summary in DRC 7, तो आप अगर 15 दिन में, आपका return नहीं आया, तो officer अपना base judgment assessment चालू कर देगा, जो भी information और database उसके बास available है, वो information और database को use करके, वो ASMT 13 में, base judgment के order आपको देदेगा, okay, और उसकी summary DRC 07 में, वो upload कर देगा, तर फॉर्म याद रखना है, बेटा रहे तो ठीक, otherwise procedure तो भी एक बार पढ़ देना, अब officer बेज judgment क्या मनमानी करेगा, क्या अपने इसाफ से कर लेगा, नहीं, वो देखो क्या करेगा, आपने अगर GSTR 1 दे दिया होगा, तो उसकी detail वो consider करेगा, आपकी invert supply auto populated GSTR 2 ए consider करेगा, और उसके पास E-way bill के थूँ या other source के जो भी information available है, वो सभी information को use करके, वो आपका बेजजमेंट assessment करेगा, एक बार फिर से, कौन-कौन सी information use करके बेजजमेंट assessment करेगा, जो GSTR 1 आपने फाइल किया है, आपका auto populated GSTR 2 ए, उसके बाद में आपका E-way bill जो जनरेट हुए है, आपके नाम पे, या कोई other information है, इन सभी information को use करके, वो आपका बेजजमेंट assessment final करेगा, if valid return is furnished within 30 days of the service of a forced assessment order, the said assessment order shall deem to have been withdrawn, else recovery proceeding could be initiated, मतलब क्या, उसके बाद, याने, बेजजमेंट होने के बाद, यहाँ पे, तीस दिन के अंदर, आपने अगर valid return दे दिया, आपने अपने return फाइल कर दिया, तो फिर assessment order withdraw कर ली जाएगी, अगर आपने तीस दिन में अपना कोई return नहीं दिया उस मन्त का, तो फिर recovery procedure आपके अगेंस में start हो जाएगी, इन certain cases, commissioner में resort to provisional attachment of property, to protect the revenue before issuance of order, लेकिन अगर commissioner को ऐसा लगा कि आप पहली भाग सकते हो, और आपकी प्रोपर्टी अटेच कर सकता है, and proper officer also may proceed to cancel GST registration, in case where return has not been furnished, for the specified print section 29, आपका registration भी cancel किया जा सकता है, तो provisional attachment भी हो सकता है, या आपका registration भी cancel किया जा सकता है, तो यह standard operating procedure उने ने दिया है, read कर लेना यह procedure, अगर आया, rare chances है, पर आया तो theoretically इसके उपर question आ सकता है, तो यह था regarding to assessment और आपका procedure complete कैसे किया जाएगा, तो एक छोटा सा यह procedure दी कही थी, यह जो हमने यहाँ पर complete किया बेटा, next topic है account records और e-way bill, तो इसमें account records में तो कोई amendment नहीं है, e-way bill जो है, for CA final और CA inter, दोनों के इसमें एक छोटी सी amendment है, वो amendment important भी है और जो भी मैं discussion करने वाला हूँ, जो question मैं पढ़ाने वाला हूँ, यह question exam के इसाब से भी बहुत-बहुत important है, तो मैं चाहूगा कि आप पूरा धहन दे, बहुत छोटा सा discussion है, पर यह छोटे से discussion पर मैं आपका पूरा धहन चाहूगा दोस्तों, तो चलिए, देखिए वो क्या कहता है, यहाँ पर restriction on furnishing information in part A of the e-way bill 01, अब मैं थोड़ा यह आपको बता दू कि e-way bill 01 जो है, e-way bill 01 part जो है यहाँ पर A, यह generally जो transport करता है goods उसे complete करना पड़ता है, तो कभी-कभी transporter भी on the behalf of consigner और consignee यह जो part A है वो complete करता है, लेकिन क्या है, गौर्मेंट ने एक सजा दी है, और सजा यह दिया कि जो defalter है, जो return नहीं दे रहे है, तो यह लोगों का e-way bill ही government ने block कर दिया है, तो यह provision क्या है, जो rule 138 clause E में दी गई यह है, यह मैं आपका पढ़ता हूँ, देखो वो क्या कहते है, explain the restrictions of furnishing the information in part A of GST EWB01, मतलब क्या, यहाँ पर restriction क्या है, तो as per rule 138 E of CGST rule, notwithstanding to anything, contained in 138 E, मतलब यह जो provision हम कहने जा रहे है, यह इसका overriding effect होगा, I repeat, इसका overriding effect होगा, और वो क्या कहते है, देखो, no person, start देखो कैसा है, no person, फिर वो consignor हो, consignor हो, transporter हो, यह e-commerce operator हो, यह courier agency हो, कोई भी हो, कुछ कैसे समे, transporter EVA bill part A complete करता है, कुछ कैसे समे, e-commerce operator part A complete करता है, तो no person shall allow to furnish the information in part A of the EWB01, in respect of registered person, whether as a supplier or recipient, whether as a supplier or a recipient, who being a person paying tax under section 10, and has not furnished the return, मतलब आप composition levy में हो, section 10 मतलब composition levy, और आपने two consecutive tax period का return नहीं दिया, यहने आपने composition levy के two return नहीं दिये, तो आप EWB01, यह e-way bill का part A complete नहीं कर पाऊगे, okay, तो you cannot complete that part, मतलब आपका EWB01 जो है, वो completely freeze कर दिया जाएगा, B, being a person other than person specified in clause A, has not furnished return for a consecutive period of two months, हाँ, तो अब यहाँ पे composition levy में two tax period दिया है, two consecutive tax period, consecutive मतलब, okay, एक के बाद एक continuity में आपने दो tax period का, फिरो tax period quarterly, yearly, water rate में भी, तो अभी yearly हो गया है, आपका return, under section 10, जो composition levy आप कर रहा है, तो दो consecutive tax period के आपने return नहीं दिये, तो आपका EWB01 freeze हो जाएगा, और अगर आप composition levy में नहीं हो, तो आपने two consecutive month, consecutive मतलब connected, एक के बाद एक, तो दो मन्त के continuous return नहीं दिये, तो यहां पर जहां तक देखा जाएगा, तो आपका EWB01 freeze कर दिया जाएगा, being a person other than person specified in clause A, has not furnished the statement of outward supplies for any two months or quarter as the case में भी, या फिर आपने outward supply का statement, मतलब GSTR1, GSTR1 जो है, वो आपने continuous two month या quarter, अगर आप मन्त में होगे, तो two months, या quarter में होगे, तो two quarters का, अगर आपने GSTR1 नहीं दिया, तो आपका EWB01 freeze कर दिया जाएगा, और कि आपको part A ही open करने नहीं दिया जाएगा, दोस्तों, is it clear, अब आगे देखो, क्या कहते है, provided that commissioner on sufficient cause being shown, and reason to be recorded in writing, by order, allow furnishing of said information in part A of EWB01, subject to such conditions and restrictions as may be specified by him, provided by, मतलब क्या, कि या कुछ कैसे में commissioner, जो है, by reason recorded in writing, आपको allow कर सकता है, आपको allow कर सकता है, पर वो उसके reason record करेगा, उसके बाद में further, provided further that, no order rejecting the request of such person, to furnish the information in part A of EWB01, under first provision shall be passed, without affording the said person, without affording the said person, a reasonable opportunity of being heard, मतलब अगर यहाँ पर उसकी जो भी order restrict की जा रही है, reject किया जा रहा है, अगर उसने request किया आपको, और request करने के बाद आपको reject करेगा, कि नहीं आप EWB01 नहीं फाइल कर सकते हो, तो वो rejection का जो है, उसको opportunity of being heard, तो उसको पूरा हग बनता है, कि वो उसको opportunity मिले, क्यों कि उसकी request क्यों reject किया जा रहा है, next, provided also that permission granted or rejected by commissioner of the state tax, or commissioner of union territory tax shall be deemed to be granted, as came a rejection by commissioner, अगर यह rejection state commissioner, यह union territory commissioner नहीं दिया, तो यह सम्झा जाएगा, कि commissioner में भी यह rejection दिया है, ठीक है, तो यह था regarding to यहाँ पर, यह restriction जो लाया गया, और amended part जहाँ पर जहाँ पर, okay, reasonable opportunity, अगर reject होता है, तो reasonable opportunity दी जाएगी, और state और union territory commissioner को भी यह power दिया गया है, ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हमने यह देखा, यहाँ E-way bill में इतना change हुआ है, बाकि कोई change E-way bill में नहीं है, ठीक है, तो यहाँ E-way bill हमारा topic खतम होता है, तो दोस्तों हमने amendments देखा, चलो, इसके बाद के chapters जो है, refund जो बड़ा important discussion है, लगभुक उसको हमें यहाँ पर एक घंटा लगेगा, लेकिन मैं आपको कहूगा कि refund का, आप आगे का lecture सुनने के पहले, जिरो rated supply का formula अच्छे से पढ़ लेना, उसमें एक छोटी amendment हुई है, और वो amendment और उससे related questions आपको तभी समझ सकता है, जब आप पढ़ किया होगे, इसलिए मैं आज रोक रहा हूँ, वो आप पढ़ लो, refund और बाकी जो छोटी बहुत amendment हुई है, demand में, appeal में और foreign trade policies में वो amendment हम discuss करेंगे, तो मुश्किल से भी एक घंटे का लेक्चर बाकी है, अगर आप refund का पढ़ोगे, जिरो rated supply का formula तो मुश्किल से भी एक घंटे का लेक्चर बाकी है, तो वो हम complete करेंगे, तो दोस्तों, आज यहीं रुकते हैं, अच्छा खासा time हो गया है, मेरी खासते 4 घंटे के उपर हो गया है, आप amendments देख रहे हूँ, ठीक है, आगी के amendment हम lecture, आगी के lecture में continue करेंगे, और थोड़ा आपको मैं बताओगा भी, कि आपने पढ़ाई कैसे करना चाहिए, आपकी strategies कैसी होनी चाहिए, कल मैं ये भी बताओगा कि आपको पढ़ना कैसे है, और एक complete lecture 4 से 5 घंटे का, जो में की amendments है, वो summarize आपको मैं explain कर दूगा, तो उसका lecture अलग से आएगा, तो वो 6 नंबर का lecture होगा, अभी 5 नंबर का lecture जो है, कल आपको मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों, तो mostly major amendments हो गई, बस अभी refund बागी है, और चोटे-चोटे कोई chapters बागी है, तो वो complete कर लेते हैं, मुश्किल से एक घंटा लगेगा, तो चलिए पढ़िए, refund chapter पढ़के आईए, हम आगे amendments continue करेगे, दन, चलो.